हेलो एवरीवन, स्वागत है pw only ias में। आज है पार्ट थ्री का पहला चैप्टर, द President. हमारे राष्ट्रपति, हमारे देश के मुखिया और हमारे देश के मिलिट्री के सुप्रीम कमांडर, आज इनको पढ़ना है। आज से इस पार्ट थ्री में, ये नए सेवेंथ एडिशन का पार्ट थ्री का पहला चैप्टर है, चैप्टर नंबर अट्ठारह इसका नाम है नई किताब में। इसमें हम जानेंगे कि हमारे राष्ट्रपति जी, मतलब अभी तक हमने सिस्टम समझा है कि सिस्टम क्या है, कैसे चलेगा। अब यहां से हम पढ़ना शुरू करेंगे सिस्टम को कौन चलाता है। तो कौन चलाने वाले साहब, इनका नाम है राष्ट्रपति, जिनके नाम पे ये पूरा सिस्टम रन होता है। नाउ लेट्स कम टू सीधा सीधा चैप्टर पे, पीवाईक्यूज एंड में देखेंगे। ये बात समझ में आ गई कि कॉन्स्टिट्यूशन में, in constitution, in constitution part five में आता है द यूनियन, और द यूनियन के मुखिया होंगे हमारे राष्ट्रपति खुद, यूनियन एग्जीक्यूटिव के। यहां पे हम देखते हैं कि राष्ट्रपति को हम एक नॉमिनल एग्जीक्यूटिव की अहमियत देते हैं, यानी कि ये इंडियन स्टेट के मुखिया जरूर हैं, पर इनके पास जो डिफैक्टो पावर है वो नहीं है। डिफैक्टो पावर जाती है पीएम के पास। हमारे ये हेड ऑफ इंडियन स्टेट हैं, ये हमारे पहले नागरिक हैं देश के। ये ऐसे एक्ट करते हैं जैसे ये सिंबल हो यूनिटी के, इंटेग्रिटी के और इंडिया की सॉलिडारिटी के। इनके सील से ही सारे काम होते हैं, इनके सील से ही आपका अपॉइंटमेंट होगा फ्यूचर में। जब आप अपनी पोस्टिंग पाओगे पहली, जब आप अपना कैडर आपका अलॉट होगा और आपको राष्ट्रपति का अभिभाषण सुनवाया जाएगा, तब आप एक राष्ट्रपति, आप देश के मुखिया, आपके बॉस हैं जिन्होंने आपको अपॉइंट किया है उस पोस्ट पे। सिलेक्शन भले यूपीएससी कर रही हो, ट्रेनिंग आपकी डीओपीटी करवा रहा है, लेकिन आपका जो अपॉइंटमेंट लेटर गया है वो गया है फ्रॉम द President, राष्ट्रपति के द्वारा। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्राइम मिनिस्टर और उनका काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ये हमारे पार्ट फाइव में आते हैं। और हमें पता ही है कि पीएम और उनकी पूरी काउंसिल जो मंत्री दल होता है, यही एडवाइस करता जाता है राष्ट्रपति को कि सर ये करो, ये ना करो, और ये लगवाना है, ये, ये, ये लागू करना है। तो जो भी पीएम और उनकी कैबिनेट कहती है वो राष्ट्रपति जी को करना पड़ता है, क्योंकि उनके नाम से सरकार चल रही है। अब ये हमें समझना है कि राष्ट्रपति जी का सिलेक्शन, इलेक्शन कैसे होता है, कौन राष्ट्रपति बन सकता है और राष्ट्रपति जी के पास पावर क्या-क्या है, उनकी उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट के बारे में हमको जानना है। सबसे पहले शुरू करते हैं इलेक्शन का राष्ट्रपति का कैसे होना होता है। देखो, आप अगर बुक पढ़ोगे, बुक में आपको बहुत टफ मिलेगा लैंग्वेज, समझ में नहीं आएगा पहली रीडिंग में, दूसरी रीडिंग में, तीसरी रीडिंग में। ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट्स बनाते चलना, नहीं हो तो कोई बात नहीं, सुनते रहना, स्लो स्पीड पे सुनना, वरना समझ में नहीं आएगा। ध्यान यही देना, हमारे देश के राष्ट्रपति का इलेक्शन इनडायरेक्टली करती है हमारी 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 सारी जनता।
इनडायरेक्टली हम डायरेक्ट जाके कहीं बटन नहीं दबाते राष्ट्रपति के इलेक्शन के लिए, नहीं, हम जिनको चुन के भेजे हुए हैं, चाहे वो एमपी हो चाहे वो एमएलए हो, ये सारे लोग मिलके, ये देश में चार हजार लोग हैं ऐसे जो सारे स्टेट की विधानसभाओं में हैं और हमारे देश के पार्लियामेंट में लोकसभा राज्यसभा के जो एमपी हैं, इन सबको कंबाइन कर दो सारे लोगों को, तो ये लोग मिलके सेलेक्ट करेंगे राष्ट्रपति कौन होगा। अब इलेक्शन की जो स्टडी होती है उसको हमने देखा है कि उसको हम कहते हैं सेफोलॉजी। ये स्टडी ऑफ इलेक्शन होता है, इसमें हम देखते हैं इलेक्शन का डेटा क्या है। जो लोग इलेक्शन को स्टडी करते हैं उन्हें सेफोलॉजिस्ट कहते हैं, पी साइलेंट है। नाउ अब पीआरएसटीवी और इनडायरेक्ट इलेक्शन के लिए जरूरी क्यों, क्यों हमने चुना इसको, क्या, क्या ऐसा मकसद था? पहली बात तो समझ में आ गया कि देखो जब राष्ट्रपति जी नॉमिनल हेड हैं, राष्ट्रपति एक डिजोर पावर है इनके पास, डिजोर, मैं ये वर्ड आपको पहले भी बता चुका हूं, डिजोर और डिफैक्टो होता है दो। तो डिफैक्टो माने एक्चुअल कि क्या है, असलियत क्या है, भाई डिजोर माने जो खाली नाम के हैं, बस कहने के लिए हैं। तो राष्ट्रपति जी जो हैं वो नॉमिनल एग्जीक्यूटिव हैं, नॉमिनल माने नामांकित, बस ठीक है, हैं तो हैं, बस कस्टमरी हैं, सेरेमोनियल हेड हैं। तो इनके लिए एक पूरा इलेक्शन करवाया जाए, पूरे देश में डायरेक्ट इलेक्शन करवाया जाए, वो ठीक नहीं है। डायरेक्ट इलेक्शन इनके लिए होता है जिनके पास डायरेक्ट पावर जाती है, पीएम, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, सरकार, पार्लियामेंट, इनके लिए। तो हमारे पास जो हमारे प्राइम मिनिस्टर होते हैं ये होते हैं रियल एग्जीक्यूटिव, इनके पास होती है ये डिफैक्टो पावर। जो आप फिल्मों में देखते हो कि अमेरिका के राष्ट्रपति के पास न्यूक्लियर कोड के, ये उनकी जेब में हमेशा न्यूक्लियर मिसाइलों के कोड रखे रहते हैं, वो हमारे यहाँ इंडियन, इंडियन पार्लियामेंट्री सिस्टम में हमारे यहाँ जो न्यूक्लियर पावर के जो कोड्स होते हैं, न्यूक्लियर मिसाइलों के कोड होते हैं, वो होते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में, राष्ट्रपति के पास नहीं होते हैं। भले ही राष्ट्रपति जी कमांडर हैं, सुप्रीम कमांडर इन चीफ हैं, पर जो डिफैक्टो पावर दी गई है वो पीएमओ को दी गई है। और डायरेक्ट इलेक्शन का कितना बड़ा नुकसान हो जाएगा कि कितना कॉस्टली होगा ये इलेक्शन। नब्बे करोड़ वोटर हैं जिन्होंने दो हज़ार, दो हज़ार उन्नीस में जिन्होंने वोट दिया था, तो ये नब्बे करोड़ वोटर पहले पार्लियामेंट भी चुने, फिर ये राष्ट्रपति को भी चुने, कितना खर्चा आएगा? इलेक्शन कमीशन ने कैसे करवा पाएगा इलेक्शन कमीशन? एक ही तो इलेक्शन कमीशन है बेचारा, कब से लगा पड़ा है, सन सैंतालीस से ही कर रहा है वो इलेक्शन, सन पचास से करवा रहा है इलेक्शन। तो बहुत टाइम कंज्यूमिंग है, एनर्जी कंज्यूमिंग है, बहुत रिसोर्स वेस्ट होंगे। इसके लिए इससे ज्यादा, इससे बढ़िया है कि देखो चार हजार लोग हैं जिनको हमने चुन के भेजा हुआ है, वही लोग आपस में चुने कि कौन बनेंगे राष्ट्रपति, देश के मुखिया। अब जो यूजुअल तरीका है जो मैं पहले बताया कि भाई जिससे हमारे, जिससे हमारे लोकसभा के इलेक्शन होते हैं, जिन्हें हम बोलते हैं जनरल इलेक्शन, तो उसमें होता है first past the post system. First past the post मतलब कौन पहले रेखा पार कर गया, ऐसे बस कोई भी एक तुम्हें जैसे जैसे एक जैसे कहानी है कि आप जंगल में जा रहे हो, जंगल में सामने शेर आ गया, तो एक आप और आपके दोस्त दो लोग हैं, अब आपके दोस्त ने जूते बांधना शुरू कर दिया तुरंत, तो आपने पूछा दोस्त से कि भाई सामने शेर है तो जूते क्यों पहन रहा है? तो बोल रहा है मैं, मुझे शेर से आगे नहीं भागना है, मुझे तुझसे आगे भागना है, कुल मिला के बस मुझे तुझे क्रॉस करना है तो मैं बच गया हूं, बस यही करना है। यहां पे जो भी पार्टी सबसे ज्यादा वोट पा जाएगी वो जीत जाएगी। भले ही दो पार्टियों ने तीस परसेंट, तीस परसेंट वोट जीता, इन दोनों को मिला के अगर आप देखोगे तो सिक्सटी परसेंट वोट इनके पास है, पर जीती है पार्टी बी क्योंकि इसके पास इकलौते होके भी मेजोरिटी है चालीस परसेंट है, ये विनर है, जीत गए, सबसे हाईएस्ट पार्टी है ये। अब कल को मान लो अगर दोनों पार्टी मिल जाए, साथ में हाथ मिला लें, तो फिर तो इनके पास साठ परसेंट मेजोरिटी है, फिर तो ये मेजोरिटी प्रूव कर देंगी, वो अलग बात है। पर यहां पे आप देख सकते हो कि भाई हमारे फर्स्ट पास द पोस्ट का मतलब होता है सबसे आगे खड़े रहो, बस हमें फर्क नहीं पड़ता कितने से आगे आए हो या कितने परसेंटेज पे आगे हो, सबसे आगे हो तो हाँ ठीक है तुम विनर हो। अब इसके बाद गठजोड़ हो सकती है, गठबंधन हो सकता है, ये दोनों पार्टियां हाथ मिला लें तो ये पार्टी माइनॉरिटी में आ जाएगी, वो अलग बात है, वो आगे की बात है। वो सब आपस में ये सारे पॉलिटिशियन ये सब काम करते हैं और खूब लेन देन होता है, आया राम गया राम, पता ही है हमको। तो हमें ये, हमें इसमें ये देखते हैं कि भाई कौन पहले आया है और किसके पास सबसे सिंपल, सिंपलिस्टिक तरीके से मेजोरिटी जिसके पास आ गई और वो बन जाएगा। यही एडवांटेज है हमारे first past the post system की। और इसकी प्रॉब्लम भी है, प्रॉब्लम ये है कि इसके, इसमें ना माइनॉरिटी रूल हो जाता है कई बार। वैसे तो आप देखोगे माइनॉरिटी माने कम लोग, अल्पसंख्यक, पर लेकिन माइनॉरिटी रूल है, यानी कुल मिला के आप देखो साठ परसेंट लोगों ने इन दोनों को चुना था, लेकिन क्योंकि इसके पास सबसे ज्यादा इकलौती एक, एक, एक अपनी पावर है, अकेले इसके पास इतने चालीस परसेंट वोट हैं और इसे मेजोरिटी प्रूव कर दी, तो भैया ये सरकार बना लेगा। मतलब साठ परसेंट लोगों की सुनी नहीं गई, खाली एक की सुन ली गई जिस, जिसके पास चालीस परसेंट लोग हैं। तो माइनॉरिटी रूल हो गया, विनर के पास सब कुछ है, and vote share equal is not equal to seat share. आप देख रहे हो भले ही वोट शेयर इनके पास चालीस परसेंट गया, पर हो सकता है इनके पास सीटें चालीस परसेंट के हिसाब से ना हो, ज्यादा हो सकती हैं। और एक प्रॉब्लम आ सकती है कि जेरीमैंडरिंग हो सकती है। जेरीमैंडरिंग एक नया वर्ड है आपके लिए, ये आप पहली बार सुन रहे हो। जेरीमैंडरिंग का मतलब होता है कि वैसे तो अगर देखो ओवरऑल तो कोई पार्टी जीत रही होगी, पर क्या करूं मैं दो शहर बांट दूं, एक शहर में से दो अलग कर दूं या तीन जिलों को एक साथ कर दूं, कुछ ना कुछ ऐसी गठजोड़ कर दूं, तो उससे क्या होगा, मेरी कोई और पार्टी जीत जाएगी। मतलब changing the boundaries to change the result of election. ये हो सकता है कि बाउंड्रियां चेंज हो सकती हैं। इसका एग्जांपल मैंने यहां पे रखा हुआ है आपके लिए, ये एग्जांपल है, इससे समझो। अगर इसको आप पूरे को देखोगे तो आपको दिखेगा कि हाँ बी यहां पर है, यहां पर है, यहां पर है, यहां पर है, मतलब बी जीत रहा है, बी जीत रहा है, साफ बात है। पर अगर मैंने ऐसे बांट दिया, एक ये डिस्ट्रिक्ट है और एक बचा हुआ डिस्ट्रिक्ट ये है, अब ऐसे में देखो एक डिस्ट्रिक्ट में से निकलेगा बी खाली दो जगह है, ए तीन जगह आ गया, सही बात। और यहां पे आप देखोगे, यहां पे आपको सी दिखेगा ज्यादा, ये वाले डिस्ट्रिक्ट बचे हुए डिस्ट्रिक्ट में से, तो मतलब ए हार गया। सोचो यहां जो दिख रहा था कि ए सबसे, कि भाई यहां पे बी हार गया, यहां पे बी सबसे ज्यादा था, वो यहां बी माइनॉरिटी बन गया है, क्योंकि यहां पे दो जिले ऐसे बढ़ गए, ऐसे डिलिमिटेशन हो गया है। डिलिमिटेशन की वजह से मतलब बाउंड्री खींच देना, रेखाएं बना देना, किस एक दो जिले में से एक एक जिले अलग अलग कर दो या छोटे मोटे जोड़ दो एक साथ, तो इसको कहते हैं जेरीमैंडरिंग होना।
ये होती है जेरीमैंडरिंग करना। अब first past the post system use होता है खाली एमएलए के चुनाव के लिए, एमपी के चुनाव के लिए, कि भाई हाँ जीत गए आगे बढ़ गए, बस किसी से भी जीत जाओ, बाकियों से जीत के रहो, आगे रहो। और राष्ट्रपति के चुनाव के लिए, उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए और राज्यसभा के मेंबर्स के लिए we use the PRSTV method, जो अभी आगे आएगा। बुक में बहुत टफ है, समझ में नहीं आएगा, यहीं सुनना, यहीं कहीं समझ में आ जाएगा। अब आगे चलो, ये हम कहना चाह रहे हैं कि जब राष्ट्रपति को चुनाव करवाना होगा, हम बनाएंगे एक इलेक्टोरल कॉलेज। इलेक्टोरल कॉलेज क्या चीज है? ये कोई ऐसा कॉलेज नहीं है जहां पे आप पढ़ाई करने जाओगे, ये एक ऐसे लोगों की संख्या है, ऐसे 4000 प्लस लोग हैं इसमें। ये कौन लोग हैं? ये लोग हैं elected members of both houses, that is Lok Sabha, Rajya Sabha, parliament के मेंबर्स 543 प्लस 233 उधर से भाई राज्यसभा से। यहां पे elected members of state legislative assembly, जितनी देश भर में ये सारे स्टेट्स हैं, यूपी, राजस्थान, केरला, कर्नाटक, बिहार, सारे के सारे स्टेट्स की अपनी विधानसभाएं हैं। इन विधानसभाओं से जितने सारे एमएलए बैठते हैं यहाँ पे, इन लोगों को इकट्ठा करो और इन लोगों को इकट्ठा करो जो ऊपर जाके पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, तो इनको मिला दो, साथ में जोड़ दो दिल्ली और पुडुचेरी की विधानसभा में भी, क्योंकि यहां विधानसभा है तो यहां भी है, अब इनको भी जोड़ दो, तो ये पूरा कंबाइन होकर कहलाता है इलेक्टोरल कॉलेज। यही इलेक्टोरल कॉलेज है, बस ये इन लोगों का एक ही काम है। ऐसे 4000 लोग हैं, ये 4000 से ज्यादा हैं, अभी आगे देखते हैं एग्जैक्ट नंबर क्या है। तो ये 4000 लोग हैं। अब ये बनाते हैं इलेक्टोरल कॉलेज और ये चुनेंगे देश का राष्ट्रपति, देश का मुखिया। अब राष्ट्रपति के चुनाव के लिए और उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए हम देखते हैं कि इलेक्टोरल जब इलेक्शन करवाना होगा तो एमपी और एमएलए सारे के सारे इलेक्टेड एमपी यहां बैठेंगे, और उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए सारे एमपी बैठेंगे, चाहे इलेक्टेड हो चाहे नॉमिनेटेड हो। दो तरीके से एमपी होते हैं, राज्यसभा में, लोकसभा में नॉमिनेटेड एमपी बैठते हैं, जिनको राष्ट्रपति नॉमिनेट करते हैं कि जाओ तुम कहीं, तुम कहीं से चुन के नहीं आ पा रहे हो, कोई बात नहीं, मैं कर रहा हूं नॉमिनेट, जाओ बैठो राज्यसभा में जाके। तो उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए सारे एमपी वोट करते हैं और राष्ट्रपति के चुनाव के लिए सारे इलेक्टेड एमपी वोट करते हैं, इलेक्टेड एमपी, इलेक्टेड एमएलए। यहां पे नॉमिनेटेड मेंबर नहीं बैठ सकता है। मतलब ऐसा कहने का है कि अगर सचिन तेंदुलकर जी अगर नॉमिनेट होकर राज्यसभा में गए तो वो राज्यसभा में बैठ सकते हैं, राज्यसभा में सिटिंग अपनी ले सकते हैं, मेंबर है वो लेजिस्लेटिव, भाई मेंबर है पार्लियामेंट के वो, लेकिन वो राष्ट्रपति के चुनाव में वोट नहीं डाल सकते, सॉरी नॉट पॉसिबल, क्योंकि वो देश से, देश के प्रतिनिधि नहीं है, किसी भी देश के नागरिक के वो प्रतिनिधि नहीं हो सकते हैं, क्योंकि उनको राष्ट्रपति ने खुद अपने आप से चुन के भेजा हुआ है कि जाओ तुम जाके बैठो, क्योंकि आप बहुत बड़े सम्मानजनक आदमी हो, सोशल सर्विस की है आपने बहुत ज्यादा, और इतने अच्छे क्रिकेटर हो आप, आपका इतना पहचान है, नाम है, तो उनको सम्मान से बिठाया गया है राज्यसभा में, पर क्योंकि वो चुन के नहीं गए हैं इसलिए वो चुन नहीं सकते देश के मुखिया को। लॉजिक सही है इसका। जब राष्ट्रपति का इंपीचमेंट होता है, महाभियोग चलाना, मतलब राष्ट्रपति को गद्दी से उतारनी है, तो उस समय पे सारे एमपी साथ बैठते हैं। यहां पे एमएलए नहीं बैठेंगे, यहां पे खाली बैठते हैं एमपीज, और तो उपराष्ट्रपति के इंपीचमेंट के लिए सारे एमपीज ही बैठेंगे। याद करना, जब एमएल, जब इलेक, जब इलेक्शन करवाना होगा, राष्ट्रपति चुनवाना होगा, तब हम एमएलए को बुलाएंगे कि हाँ आओ तुम भी आओ इलेक्टोरल कॉलेज में और बैठो जाके वोट डालो यहाँ पे। अब जब उनको उतारना होगा, खाली एमपीज ही वोट करेंगे, क्योंकि एमपीज वहां बैठते हैं दिल्ली में, और उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए यहाँ पे एमपी भी, यहाँ पे भी एमपी। बात समझ में आ गई? ये उसका एक डायग्राम है, आपको समझ में आ गया कि is elected by the members of an electoral college consisting of elected members of both house of parliament, elected members of legislative assemblies of all the states including NCT of Delhi and U and UT of Puducherry. साफ बात है, अगर नहीं दिख पा रहा हो कोई बात नहीं, पर यही लिखा हुआ है इसमें। अब यहां से ध्यान देना शुरू करना, क्योंकि यहां से अब आगे एक कंसेप्ट टफ होने वाला है जब पीआरएसटीवी आएगा। जो नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं, मैंने बताया लोकसभा के, राज्यसभा के और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के, विधानसभा, इसका मतलब ये है एसएलए यानी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, यानी हर स्टेटों की अपनी अपनी विधानसभाएं, लखनऊ, भोपाल, कर्नाटका, ये बैंगलोर में जो ये सारी हैं। अब जो मेंबर्स होते हैं elected plus nominated of SLCs, state legislative council, Vidhan Parishad, याद है मैंने आपको पढ़ाया था कुछ स्टेट्स में विधान परिषद होती है, एक शॉर्ट बनाया था मैंने उसमें नेमोनिक्स की क्लास में, तो वहां से ये जो एसएलसीज होते हैं और नॉमिनेटेड मेंबर्स यहां के, ये लोग पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं राष्ट्रपति के इलेक्शन में। ये हैं नॉन पार्टिसिपेंट्स, इनका कोई, इनका कोई, इनसे कोई नहीं पूछेगा हाँ साहब आपका चॉइस क्या है कि आप क्या राष्ट्रपति के लिए वोट डालोगे, इनसे कोई पूछेगा भी नहीं। इनसे कहेंगे तुम बस, तुम बस नामांकित किए गए हो, तुम बस बैठे रहो यहाँ पे, देखते रहो कैसे होती है प्रोसेस, बस, और तालियां बजाओ बैठ के। Now nominated members of legislative assemblies of Delhi and Puducherry, इन दोनों, इन दोनों यूटीज में भी, इन दोनों मतलब ये, ये तो स्पेशल स्टेट है और ये हमारा, भाई ये तो हमारा यूटी है, तो इन दोनों, इन दोनों पे भी जो विधानसभाएं हैं, यहां पे जो नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं, ये लोग वोट नहीं करेंगे, नहीं कर सकते हैं। आपको याद होगा लोकसभा में एक एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लिए दो सीटें रिजर्व होती थी जो राष्ट्रपति उनको भेजते थे। अब एक, एक सौ चारवां अमेंडमेंट आया था, तो ये इसमें बोल दिया गया कि आपसे कोई नॉमिनेटेड मेंबर नहीं आएगा लोक इसमें लोकसभा में एंग्लो इंडियन कम्युनिटी। तो ये लोग आते थे, इनके लिए दो सीटें रहती थी और इनको लोकसभा में, लोकसभा में जगह मिलती थी। ये लोग, ये लोग अपना बैठते थे वहां पे, तालियां बजाते थे और अपने आ जाते थे। अब एक सौ चारवें अमेंडमेंट से बोल दिया गया कि हमें जरूरत नहीं है इनकी, नहीं आओ, मत आओ, नहीं चाहिए। ये एंग्लो इंडियन कौन होते हैं? एंग्लो इंडियंस होते हैं डिसेंडेंट्स, डिसेंडेंट्स, डिसेंडेंट्स किनके? डिसेंडेंट्स एंडेंट्स मतलब वंशज, वंशज, descendants of English and Indians, English and Indians, Anglo is anglicised word, India English लोगों के लिए वर्ड है। तो जिनके माता पिता कोई तरीके से यूरोपियन हैं, अंग्रेज हैं, तो वो लोग जो वंशज हैं आज जो इंडिया में रह रहे हैं, तो सन सैंतालीस से प्रावधान था कि हाँ भैया इन लोगों को दो सीटें दे दो लोकसभा में, ताकि ये लोग आए वहां बैठे अपनी कोई बात कह सकते हो। हालांकि ये इंपॉर्टेंट मैटर्स पे इनका वोट काउंट नहीं होता क्योंकि नॉमिनेटेड नहीं है, क्योंकि ये इलेक्टेड नहीं है। अब ये इलेक्टेड नहीं है तो ये राष्ट्रपति का चुनाव में इलेक्शन नहीं कर सकते हैं। सेम बात चाहे लोकसभा के हों, राज्यसभा के हों और विधानसभाओं के हों, या विधान परिषदों के हों, या दिल्ली और पुदुचेरी के नॉमिनेटेड मेंबर हों उनकी विधानसभाओं के, ये लोग वोट नहीं डालेंगे। और एंग्लो इंडियंस की तो अब जरूरत है ही नहीं क्योंकि अब खत्म हो गई बात। जब किसी स्टेट में जो असेंबली होती, विधानसभा होती है, अगर वो भंग हो चुकी हो, यानी कि वो विधानसभा रद्द हो गई हो, चली गई हो, उसका टाइम पूरा हो गया हो, या उसको या उसको डिसॉल्व कर दिया गया हो गवर्नर के द्वारा, तो वो जो विधानसभा के जो लोग होते हैं, जो एमएलए होंगे उन स्टेटों के, वो लोग वोट नहीं दे सकते। Those members they cease to be qualified to vote in in the presidential election, क्योंकि अब आप अपनी स्टेट के चुने हुए प्रतिनिधि नहीं रहे, आपको आपकी विधानसभा ने भंग कर दिया है, आप सब, आप सारे के सारे अब एक कॉमन नागरिक हो गए हो। जब तक अगली बार चुन के नहीं आओगे तब तक वोट नहीं डाल पाओगे। अगर फ्रेश इलेक्शन नहीं हो पाए हो <clears throat> to the dissolved assembly are not held before the presidential election, नहीं कर सकते आप वोट, नहीं कर सकते। पहले एक एक क्वालिफिकेशन पार करो, वो है कि देश के प्रतिनिधि बन के मानो। जब आप प्रतिनिधि होगे लोगों के, तब जाके आप देश के सबसे बड़े मुखिया के चयन में आप हिस्सेदारी ले सकते हो। ये संविधान का प्रोविजन था कि there shall be a uniformity in the scale of representation of different, different states as well as parity between the states as a whole and the union at the election of the president. अब क्या मतलब है इसका? मतलब कहने का यह है कि हमारे पास हैं एमपी, ठीक है, एमपी कितने हैं हमारे पास? 543 प्लस टू, 233, क्योंकि 12 लोग होते हैं यहाँ पे नॉमिनेटेड होते हैं, तो 245 की स्ट्रेंथ होती है, लेकिन 233 इलेक्टेड होते हैं। तो और हमारे एमएलएज कितने हैं पूरे देश में? एमएलएज, एमएलएज हैं हमारे यहाँ लगभग 3500 अराउंड, और ज्यादा ही हैं, तो 3500 प्लस हैं ऐसे मान लो, रफली रफली। मतलब कुल मिला के ऐसे तो 700 लोग हैं, 776 कुछ हैं ये, और ऐसे निकलेंगे ये इतने ज्यादा टोटल, इसको टोटल करोगे तो आएगा 4000 प्लस, 4000 से ऊपर लोग हैं। अब क्या हो सकता है, अब क्योंकि एमपी कम है और एमएलए बहुत ज्यादा है, तो संविधान ने बोला हुआ है कि आप एक काम करना, जब भी राष्ट्रपति का चुनाव करवाना होगा आपको, आपको ऐसे करना है कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज, ये जितने लोग हैं इन सब के वोट की वैल्यू बराबर हो, इन सब का यूनिफॉर्म रिप्रेजेंटेशन हो, इन सब का एक पूरा जिसे कहते हैं पैरिटी हो, पैरिटी माने बराबरी हो इन सब के वोट्स में। पर अगर एक वोट की वैल्यू एक होगी तब तो ये बराबर हो ही नहीं सकते, क्योंकि एमपी बहुत कम है। एमपी कुल मिला के पूरे देश में कितने बन पा रहे हैं, इतने बन पा रहे हैं। देश के पांच सौ, 543 लोकसभाओं से ये यहाँ से आ रहे लोकसभा सीटों से ये आ रहे हैं और अब भाई राज्यसभा के इतने हैं, पर एक एक स्टेट में, यूपी जैसे स्टेट में 400 सीटें हैं अकेले विधानसभा की, तो यानी कि बहुत ज्यादा नंबर बढ़ जाएगा एमएलएस का। ऐसे तो, ऐसे तो बराबरी हो नहीं पाएगी। अब क्या बोला गया, ये जितना ये भाई जितना भी ये कॉम्बो पैक है इन सबको करो बराबर, आ, हर सबके वोट के बरा-, हर सबके वोट की वैल्यू इक्वल करो, ताकि तब जाके पैरिटी आए और एक, एक राष्ट्रपति का चयन हो पाए, हर किसी के वोट की वैल्यू इक्वल हो जाए। अच्छा ये होगा। फिर हम करेंगे कि भैया पीआरएसटीवी समझाओ सर हमें, पीआरएसटीवी मेथड क्या है? पीआरएसटीवी माने proportional representation by means of single transferable vote and secret ballot system. वाह क्या बात कर रहे हो सर, समझा तो नहीं रहे हो। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, यानी बराबरी का प्रतिनिधित्व होना चाहिए। बराबरी का प्रोपोर्शनल मतलब उतने ही हिस्सेदारी हो जितनी उनकी पॉपुलेशन है, जितनी उनकी वोट की वैल्यू है, जितना उनका प्रोपोर्शन उनको मिल रहा है, by means of single transferable vote. जब आप ट्रेन का टिकट लेते हो या किसी मूवी का टिकट लेते हो, उस पर लिखा होता है नॉन ट्रांसफर, उस पर लिखा होता है नॉन ट्रांसफरेबल, नॉन रिफंडेबल, ये सारी बातें लिखी होती है ना। तो क्या कहने का मतलब है कि आप वो टिकट किसी और को नहीं दे सकते हो, किसी और को ट्रांसफर नहीं कर सकते हो आप वो टिकट। अब अगर वो आप ट्रांसफर कर सकते तो हम उसको कहते हैं कि हाँ ट्रांसफरेबल टिकट है। पर हम, अच्छा हमारे यहाँ जो चुनाव हो रहा है वो हो रहा है सिंगल ट्रांसफरेबल वोट। जब मैं लोकसभा के इलेक्शन में जाता हूं और मैं वोट दबाता हूं, क्या मैं ये कह सकता हूं कि मेरे मम्मी का वोट भी मैं डाल सकता हूं? मेरी मम्मी का मन नहीं है जाने का, वोट डालने का, नहीं हो सकता है। मम्मी का वोट मम्मी ही डालेंगी, मैं नहीं डाल सकता हूं। अब क्या होगा, क्योंकि वो वोट जो है, जो हम और आप डालते हैं जाके हर पांच साल में, वो वोट नॉन ट्रांसफरेबल है। एक वो, एक पर्सन एक वोट, बराबर, एक नागरिक एक वोट, ऐसा ही होगा। पर यहां पे क्या है कि यहां पे सिंगल ट्रांसफरेबल वोट है, ये वोट ट्रांसफर किया जा सकता है, मेरा वोट दूसरे को जाएगा, मेरा वोट दूसरा ले लेगा, वो डाल सकता है। और सीक्रेट बैलेट सिस्टम है। सीक्रेट बैलेट सिस्टम क्या होता है कि भाई छुपा के रखा जाएगा, ओपन करके बात नहीं बताई जाएगी। ऐसे नहीं होगा कि मैं लोकसभा में के फ्लोर पे जाके खड़े होके, होके कह दूं कि साहब मैं तो वोट इन इनको डाल रहा हूं, देख लो सबके सब मेरा पर्चा। ऐसे नहीं हो सकता है। हर कोई अपना एक सीक्रेट बैलेट, बैलेट माने वो पेपर, वो पर्ची जिस पे आप, जिस पे आप वोट लगाते हो, तो उस बैलेट को रखा जाता है सीक्रेट और उसको डब्बे में डाल दिया जाता है छुपा के। आप याद करो, अगर आप आपके फादर के साथ आप, आप अगर पहले कभी गए हो किसी इलेक्शन में या मम्मी के साथ किसी के साथ, तो आपको पता होगा कि पहले कैसे वोटिंग बूथ पे कैसे वोट होते थे। एक छोटा सा खोमचा कोने बनाया जाता था और उस पर पर्दे लगा दिए जाते थे, वहां पे जाके आप, आप सीक्रेट बैलेट दबाते थे, सीक्रेट बटन दबाते थे अपने आप छुपा के, कोई और देखे नहीं आपका वोट। तो ऐसे ही होता है, आपका वोट कोई देखेगा नहीं, पर आपका वोट बाद में जब कॉमन सबका काउंट हो जाएगा तो आपका वोट ट्रांसफर हो जाएगा। वो क्यों होगा वो आगे अभी बताता हूं। नाउ जितने इलेक्टोरल कॉलेज के जितने मेंबर होंगे, दे उन सबके पास एक एक बैलेट पेपर मिलेगा, वही पर्ची, उसी पर्ची पे जिस पे वो लिखते हैं। तो उन, उस पर्ची पे उनको ये नहीं चुनना होता है कि मेरा राष्ट्रपति कौन हो, नहीं, वो ये चुनते हैं कि मेरी प्रेफरेंस क्या हो, कि मैं वन टू थ्री करके मार्क करूंगा और मैं ये बताऊंगा कि मुझे मेरे पसंदीदा कैंडिडेट, मेरे अगर, अगर ये तीन कैंडिडेट खड़े हैं, ये तीन लोग खड़े हैं, तो मेरी पसंद ये है कि जब राष्ट्रपति कोई बने तो मेरी प्रेफरेंस के हिसाब से एक मैं चाहता हूं कि ए बने, अगर ए ना बने तो बी बने, नहीं बी नहीं बने तो सी बने। अब कोई और है तो मान लो वो कोई और कहता है, वो कहता है नहीं साहब मैं चाहता हूं बी बने राष्ट्रपति, अगर बी नहीं बने तो सी बने, सी नहीं बने तो ए बने, ठीक है। ऐसे करके कई सारे लोग हैं, ये बहुत सारे लोग होंगे, चार हजार प्लस लोग हैं ये, ये सारे लोग ऐसे ही करके प्रेफरेंस लिख रहे हैं अपनी अपनी कि साहब हम चाहते हैं कि ये फलाने आदमी बने राष्ट्रपति, ये नहीं बनेंगे तो ये बनेंगे, ये नहीं बनेंगे तो ये बनेंगे। लेकिन आपको ये ध्यान रखना कि हमें अपनी पहली प्रेफरेंस जरूर देनी पड़ेगी, भले आप एक ही दे दो, भले ही मैं खाली इतना ही लिख के छोड़ दूं, ये लो बस, मैं नहीं लिख रहा आगे का, मुझे नहीं जानना, और मैं कह रहा हूं मुझे चाहे ए, मुझे ए चाहिए, ए के अलावा कोई नहीं चाहिए, ठीक है, मान ली जाएगी आपकी बात। अगर आपने ये नहीं लिखा, अगर आपने टू थ्री से शुरू कर दिया तो वो आपका वोट काउंट नहीं होगा, वो वोट इनवैलिड है, फिर वो वोट नहीं चल पाएगा, वो वोट की वैल्यू नहीं, वो वोट को काउंट नहीं किया जाएगा कैलकुलेशन में। तो मेरा अब आई बात समझ में अभी तक यहां तक कि अभी यहां तक हम कर रहे हैं अपनी प्रेफरेंस बता रहे हैं, हमने जाके लोकसभा इलेक्शन की तरह हमने जाके वहां पे जाके बटन नहीं दबा दिया किसी एक पे भी, नहीं, हमने यहाँ पे सब जगह अपने पर्चे लिख दिए। मेरे, मुझे पर्चा मिला, मैं, मैंने उस पर देखा, मुझे, मुझे वहां पे दो तीन नाम लिखे हुए हैं, मैंने कहा नहीं नहीं मुझे प्रेफरेंस चाहिए पहली वन इसकी, दूसरी इसकी, तीसरी इसकी, ठीक है। ऐसे ही किसी और को मिलेगा पर्चा, वो अपनी लिखेगा, दूसरी इसकी, तीसरी इसकी, पहली इसकी, तो ऐसे करके काम चलेगा। अब यही काम सारे के सारे वोटर कर रहे हैं। हर वोट, हर वोट की एक वैल्यू होती है, एक वैल्यू, ये वैल्यू कुछ हो सकती है, अभी आगे देखते हैं क्या है ये। ये वैल्यू का मतलब ये नहीं है कि कोई इसकी कोई, आ, कोई अहमियत है, नहीं, क्या है क्योंकि वोट एमपीज के कम है और एमएलएज के बहुत ज्यादा नंबर है, तो उसको बराबरी पे लाने के लिए हमने बोला है कि हर वोट का एक वैल्यू बना दो और उस वोट की वैल्यू हो जाएगी तो टोटल नंबर ऑफ वोट्स को मल्टीप्लाई कर देंगे वोट से, ये इसकी वैल्यू से, तो एक टोटल, टोटल वैल्यू बन जाएगी। अभी सारे आगे मैथमेटिक्स भी आएगी इसमें, और इस पर क्वेश्चन आया हुआ, यूपीएससी ने पूछा हुआ, इसी साल पूछा था। नाउ इट इज, ये जो वैल्यू होगी ये एमपी की और एमएलए की वैल्यू बराबर बराबर नहीं होगी, नहीं हो सकती है। कैसे हो सकती है? एमपी यार बड़े बड़ी पॉपुलेशन चुन के आया है, एमपी आता है एक जिले से एक, या अगर बहुत बड़ा जिला है तो एक जिले से दो, तो अब ये ज्यादा बड़े लोगों की एक प्रतिनिधित्व करते हैं। तो अब इनके पास जाहिर बात है कि इनके वोट की वैल्यू अगर बराबर कर दोगे एमएलए से, क्योंकि एक जिले में तो एमएलए कितने आते हैं, एक जिले में एमएलए आते हैं तीन चार पांच, अब इतने सारे जो एमएलए होते हैं जो अपने जो ये जो एक स्टेट से आते हैं, तो इनके तो इनके वैल्यू कुछ होती है, इनके और एमपीज की वैल्यू कुछ होती है, ये हमें जानना पड़ेगा। अब अगर ये तीन पार्टिसिपेंट्स हैं, ठीक है, होने दो, और एक पर्सन ने पास कर लिया कोटा, आफ्टर काउंटिंग, कोटा भी आगे आएगा, कोटा क्या चीज है, सारी चीजें भाई, सारी चीजें एक, एक साथ आएंगी यहाँ पे। अब एक कोटा होना चाहिए कि भाई तुम्हें कम से कम दस हजार वोट अगर तुम्हें मिल गए होते तो तुम जीत जाते। अब तुम्हें, अब तुमने दस हजार वोट से एक वोट भी ऊपर पा लिया, तुम जीत गए, ठीक है, बात खत्म हो गई, तो वो, तो वो डिक्लेयर हो जाएगा विनर, खत्म बात। अगर वो कोटा क्रॉस नहीं कर पाए, कोटा नहीं क्रॉस कर पाए, तब कहानी शुरू होगी। और कहानी यही है, यही है एसटीवी, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट। अब यहां समझ में आएगा यहां पे क्या हो रहा है। अगर वो कोटा क्रॉस नहीं हुआ और कोई किसी ने भी कोटा क्रॉस नहीं किया, then transfer of votes will happen. ये है सिंगल ट्रांसफरेबल वोट। अच्छा ठीक है, जितने इन कैंडिडेट्स के बैलेट्स हैं जो इन्होंने पाए हैं, तो ये securing the least number of first preference votes are cancelled and his second preference is transferred to the other candidates. This is repeated till a candidate, I am sorry, this is repeated till a candidate secures the remaining quota. अब सुनो क्या हुआ, जो ए बी सी तीन कैंडिडेट खड़े हुए थे इलेक्शन में, ठीक है, हमें एक सेट कोटा चाहिए था जिसको बोलने के लिए अगर कोई इतना पहुंच जाए, किसी कोई भी अगर इतनी इतनी इस, इस लेवल तक आ जाए तो हम बोलेंगे कि हाँ ये जीत गया। पर हम देख रहे हैं कोई भी कोटा क्रॉस नहीं कर पाया, सब लोगों ने अपने अपने वोट डाले, ऐसे वाले वोट <clears throat> ये करके। अब ए के वोट काउंट होंगे, ये सारे काउंट हो जाएंगे, बी के वोट सारे काउंट हो जाएंगे ऐसे, सी के वोट सारे काउंट हो जाएंगे ऐसे। अब हम टोटल करेंगे इनको और हम देखेंगे कि क्या ये कि क्या इनमें से किसी ने भी कोई कोटा भाई ये अपना यहां पर क्रॉस किया, नहीं किया। अब क्या होगा कि जो सबसे कमजोर खिलाड़ी निकला इसमें से, इसके वोट देखे जाएंगे क्या भाई तुम क्या किए हो, ये क्या हासिल करके लाए हो। अब इसके वोट्स को हम बांट देंगे बाकियों में। अभी मैं बता रहा हूं ये क्या कर रहा हूं मैं, ये इसलिए कर रहा हूं ताकि पहली बात तो इसका फायदा क्या है, ये इसलिए करना पड़ रहा है, इतना टिपिकल मामले का फायदा ये है ताकि जो भी President चुना जाए वो सहमति से चुना जाए, वो ऐसा नहीं हो कि किसी एक की ही, एक की ही बस मेजोरिटी से जीत गया, नहीं, उसमें सबकी हिस्सेदारी हो, उसमें सबका अपना अपना कहने का एक वो हो। नाउ अब सी, बी और ए, अब मान लो ऐसे पांच लोग हैं, मैं, मैं मान के चल रहा हूं इसको पांच वोट मिले, ठीक है, मान लेते हैं, ऐसा नहीं हो सकता पांच से बहुत ज्यादा होंगे, ये नंबर होगा कम से कम नहीं तो पांच हजार, पांच हजार नहीं तो और ज्यादा होगा। नाउ ये वैल्यू ऑफ वोट्स हैं। अब सी, इन सब लोगों ने बोला था कि हमें चाहिए था सी, अच्छा ठीक है। अब इन्होंने बोला था, अब we one ने बोला था नहीं मुझे दूसरे पे ये चाहिए था, तीसरे पे ये चाहिए था, इसने बोला मुझे दूसरे पे ये चाहिए था, तीसरे पे ये चाहिए था, इन्होंने बोला मुझे तीसरे पे ये चाहिए था, दूसरे पे ये चाहिए था, इन्होंने बोला कि मुझे तीसरा ये चाहिए था, दूसरा ये चाहिए था, अब इन्होंने बोला कि मुझे दूसरा ये चाहिए था और तीसरा ये चाहिए। अच्छा ठीक है, तो अब इनकी जो सेकंड प्रेफरेंस है, इन सब की सेकंड प्रेफरेंस क्या है वो देखी जाएगी, बी ये है, ए ये है। अब देखते हैं क्या हो रहा है यहां पे। यहां पे हो ये रहा है कि इसके first preference votes are cancelled, ये तो गया, इसको अलग रंग से लिखते हैं ताकि आपको बाद में ये दिख जाए, ये याद रहना चाहिए, इसमें गलती मत करना, ये बहुत सिंपल है। इसको हम बोलेंगे कि हम इसको कर रहे हैं कैंसिल, आपके तो वोट गए सर, आप तो जाओ। अब देखते हैं कि यहां पे बी के पास कितने वोट आ रहे हैं। बी के पास ये एक, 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 तो तीन लोगों ने बोला है कि भाई मुझे, मुझे चाहिए बी दूसरे पे, तो इस सी के ऐसे तीन वोट जाएंगे बी को। अब ए को देखो, ए को दूसरी प्रेफरेंस देखो, एक और दो, तो इसके दो वोट जाएंगे, मतलब वी थ्री ने, वी टू ने, हाँ वी थ्री ने और वी फोर ने बोला हुआ है कि साहब मुझे दूसरे पे चाहिए था ए, पर आप मुझे नहीं दे पा रहे हो, ये मेरी प्रेफरेंस थी। तो हमने क्या किया कि बी और ए के हमने देखे सेकंड सेकंड प्रेफरेंस क्या क्या थी, किन किन लोगों ने सेकंड प्रेफरेंस पे बी और ए को रखा था, जिन्होंने सी को पहली प्रेफरेंस दे रखी थी। तो सी की पहली प्रेफरेंस तो कैंसिल कर दी गई क्योंकि आप सबसे लोएस्ट थे, आप वैसे ही छोड़ दो, आपका, आपका नहीं रहा। पर जो सी के जो टोटल नंबर ऑफ वोट्स आए हैं, मान लो ये पांच लोग हैं, ये पांच ऐसे हैं, तो इन पांचों ने कहा कि साहब हमारी इन पांचों में से इन्होंने इन मतलब तीन लोग ऐसे थे जो बोल रहे थे कि हमें चाहिए बी सेकंड नंबर पे, अगर सी नहीं हो पा रहा है तो, तो यानी बी के पास गए तीन वोट। अब इन पांचों में से दो लोग ऐसे थे जिन्होंने बोला था कि हमें ए चाहिए था दूसरे नंबर पे, अगर सी नहीं हो पा रहा है तो, सी नहीं हो पाया तो हमें ए चाहिए, फिर यानी ए के पास ये दो वोट चले गए। ऐसे कर करके अब सी खत्म हो चुका है, सी ओवर हो गए। अब इनमें जो भी, जो भी इनका नंबर होगा एक्स वाई जेड जो भी नंबर थे इनके, एक्स प्लस टू और एक्स प्लस थ्री। आई बात समझ में? बहुत आसान है। ये प्रोसेस रिपीट होती रहेगी, यही प्रोसेस चलेगी बाद में। अब देखा जाएगा, हो सकता है ये तीन जुड़ने से ये ऊपर निकल जाए और ये दो जुड़ने से यहीं रह जाए। अभी भी हम देख रहे हैं कि अब ए छोटा हो गया है, बी बड़ा, अब, अब बी बड़ा है, फिर ए, फिर ए के साथ सेम प्रोसेस लिखी जाएगी। जिन लोगों ने ए को पहली प्रेफरेंस दे रखी थी उनको यहां लिख दिया जाएगा और ए के बाद बी और सी लिखा जाएगा और फिर टोटल किया जाएगा। देखो भाई किस किस ने बी और सी को, भाई ए और बी में से देखेंगे कि, कि, कि अब ये कि अब कौन कौन बचे। तो दो जब हो जाएंगे कैंडिडेट तब तो एक या दो बार में ही रिजल्ट आ जाता है, समझ में आ जाता है। अभी समझो जो मैं वैल्यू ऑफ वोट बार बार कह रहा हूं ये क्या हो रहा है। वैल्यू ऑफ वोट कहने का मतलब यह है कि हमें एक वोट को इक्वेट करना है उसकी पॉपुलेशन से। कैसे करेंगे हम? तो जितने एमएलए और एमपी होते हैं, ये 2022 का इलेक्शन जब हुआ था तो इसमें ये जब राष्ट्रपति जी का, तो इसमें हमने यूज किया पहली बात तो 1971 का सेंसस। 1971 का सेंसस इसलिए यूज किया है क्योंकि वहां पे पॉपुलेशन फ्रीजिंग हुई थी और वहीं पॉपुलेशन फ्रीजिंग को हमने जोड़ के रख, हमने, हम, हमने वहीं उसको स्थापित करके रखा था जब तक 2026 में दोबारा नया सेंसस नहीं हो जाए। तो हमने इकहत्तर के सेंसस को लेके, क्योंकि 84 सीएए ने यही बोला था कि जब इकहत्तर के सेंसस, इकहत्तर के सेंसस को अभी माना जाएगा फाइनल जब तक पॉपुलेशन, पॉपुलेशन स्टेबलाइज नहीं हो रही है। तो हमने क्या बोला कि देखो आपको एक एमएलए के वोट की वैल्यू निकालनी है। कैसे निकालोगे आप? आप लिखो उस स्टेट की पॉपुलेशन पूरी, जिस स्टेट का वो एमएलए है, जैसे यूपी है तो यूपी की पॉपुलेशन 1971 में है लगभग आठ करोड़ चालीस लाख 1971 में, और इलेक्शन हो रहा है 2022 में। अभी ये प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम है, इसका सॉल्यूशन भी है, पर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमने बोला कि अभी सुन लो पहले पहले हमारी बात कि इकहत्तर की सर, इकहत्तर की सेंसस में जो पॉपुलेशन है उसको यहां लिख दो, ठीक है, वो लिख दी गई, उसको डिवाइड करो उस स्टेट में आज कितने एमएलए हैं। अच्छा, आज कितने एमएलए हैं, तो आठ करोड़ ऑलमोस्ट थर्टी एट लाख कुछ थाउजेंड ऐसे ऐसे ये सारे हैं। ये पॉपुलेशन डिवाइडेड बाय चार सौ, चार सौ प्लस सीटें हैं कुछ, चार सौ तीन या चार सौ चार कुछ नंबर है, ठीक है। अब इसको इंटू कर दो वन थाउजेंड से, तो एक आपके वोट की वैल्यू निकल आई जो एमएलए वोट देगा राष्ट्रपति के लिए। अच्छा ठीक है, अब ये जो निकल के आएगी वैल्यू, तो आपको यूपी की टोटल वैल्यू कैसे मिलेगी? फिर यूपी की टोटल वैल्यू मिलेगी चार सौ मल्टीप्लाई कर दो इसमें, आसान बात है। एक वोट की वैल्यू कितनी निकलेगी, इससे इससे आप निकालोगे तो लगभग लगभग ऐसे निकलेगी दो सौ कुछ, टू हंड्रेड प्लस, टू हंड्रेड प्लस। अब इसकी कोई यूनिट नहीं है, ये कोई किलो नहीं है, ये कोई ग्राम नहीं है, ये कोई मीटर सेंटीमीटर नहीं है। दो सौ, दो सौ के अराउंड एक वोट की वैल्यू निकली एमएलए की जो यूपी में है। अब ऐसे चार सौ एमएलए हैं, तो ऐसे चार सौ एमएलए को दो सौ से मल्टीप्लाई कर दो तो उनकी टोटल स्टेट की एमएलए की वैल्यू आ गई। यही सारे, ऐसे ही सारे के सारे आप सारे स्टेट्स का निकालना और इन सारे स्टेट्स को यहां लिख देना, दिल्ली पुडुचेरी भी है यहां पर इंक्लूडेड, इन सारे स्टेट्स को यहां लिख दो और total number of elected MPs of both the houses of parliament 543 plus 233, इनको जोड़ दो तो आपको मिल जाएगा value of vote of MP. एक एमपी जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होता है, जो लोकसभा राज्यसभा में बैठता है, तो इनके वोट की वैल्यू कैसे मिलेगी? Sum total of votes, sum total of the votes of elected members of legislative assemblies of all states including Delhi and Puducherry, ऐसे मिल गई हमको। नाउ इलेक्टोरल कोटा कैसे निकाला गया हमने? इलेक्टोरल कोटा, इलेक्टोरल कोटा क्या होता है, जो मैंने जो मैंने पहले बताया था। कोटा ये है कि जब राष्ट्रपति का चुनाव होगा, in order to get elected a candidate has to secure the vote at least up to the electoral quota which is calculated as, कैसे कैलकुलेट होगा? Sum total of the value of all the valid votes, जितने वैलिड वोट्स होंगे, नंबर ऑफ पोस्ट, कितनी पोस्ट है, एक ही राष्ट्रपति है, एक ही पोस्ट है, प्लस वन प्लस वन। समझ में आ गई बात? ये रफली रफली आता है पांच लाख कुछ, पांच लाख चालीस हजार कुछ ऐसा, ठीक है। तो इतना इन्हें कोटा क्रॉस करना है। अब इतने वोट नहीं है, वोट नहीं है, इतने सारे वोट्स की वैल्यू इतनी आ जाए पांच लाख चालीस हजार के आसपास, तो ये जीत जाएंगे राष्ट्रपति जी। अब हमें देखना है एक एग्जाम्पल के तौर पे कैसे हुआ था। दो हज़ार बाईस में जब राष्ट्रपति जी का चुनाव हुआ था, President द्रौपदी मुर्मू जी का जब इलेक्शन हुआ तो क्या हुआ था, कुल मिला के इलेक्टोरल कॉलेज में थे 4809 लोग, एमपी एमएलए मिला के 776 एमपी इतने हैं और 4033 एमएलए हैं। इतने सारे तो इतने सारे एमएलए हैं। अब क्या करा हमने, इन सारे टोटल वैल्यू निकाल ली, इन 4800 लोगों की वैल्यू निकल के आ रही है 10,86,000, मतलब लगभग लगभग पांच लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड, पांच लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड, ये सारे के सारे एमपीज और एमएलए के वोट्स की वैल्यू इक्वल हो रही है। जिस स्टेट की पॉपुलेशन ज्यादा होगी उसके स्टेट के एमएलए की वोट की वैल्यू भी ज्यादा होगी। यानी यूपी के एमएलए की वोट की वैल्यू है 208, दिल्ली के एमएलए की वोट की वैल्यू है 58, सिक्किम लोएस्ट है बेचारा, वहां के एमएलए के वोट की वैल्यू है सात, सात। इसका मतलब ये नहीं कि वहां पे 7 मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं, कि वहां पे सात, कि वहां पे 7 विधायक हैं या वहां पे खाली 7 लोग रहते हैं, नहीं, इसका मतलब है कि वहां के जो एमएलए हैं उसके वोट की वैल्यू 7 है। कैसे समझ में आएगा ये? जैसे 71 के पॉपुलेशन के हिसाब से, 71 के सेंसस के हिसाब से दिल्ली की पॉपुलेशन थी 40,65,698, ठीक बात। अब वहां की असेंबली स्ट्रेंथ आज है 70 लोगों की। तो हमने क्या किया, हमने, मैंने आपको जो जो, जो मैंने ऊपर, जो मैंने ऊपर आपको कैलकुलेशन दिखाई थी पहली वाली यूपी वाली, ये इधर की, इसको हम देखते हैं यहाँ पे दिल्ली के लिए। तो पॉपुलेशन डिवाइडेड बाय 70 मल्टीप्लाई बाय 1 बाय 1000, ये ये 1 बाय 1000, ये बाहर लिखा हुआ था तब 1 बाय 1000। जो मैथमेटिक्स के बच्चे होंगे, जिन्होंने मैथमेटिक्स पढ़ी है थोड़ी बहुत, वो समझ जाएंगे 1000 अंदर आ जाता है यहाँ पे डिनोमिनेटर में, और यहां से वोट की वैल्यू निकली 58, ठीक है, ये निकल के आ गई। अब वैल्यू, अब value of votes, I am sorry phone आ गया। अब value of votes of each MP, ये एमपी की, ये जो एमपीज होते हैं इनकी वैल्यू फिक्स हुई है 708 के आसपास है लगभग। ये कैसे आई है? Total value of MLA voters upon total MP is in, in, in both of the houses. तो total value of MLA voters जो हमने यहां से निकाली, ऐसी हम, ऐसी सबकी जोड़ दी हमने, ये वैल्यू हम यहां से देख रहे हैं, ये वैल्यू यहां से आई है, इन, इन, इन सबकी वैल्यू है ये, ये देख लो आप, ये हर स्टेट के अपने अपने मेंबर्स हैं, उनकी अपनी पर्टिकुलर वैल्यू है, और इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आंसर आ जाएगा। तो इस टोटल को आप जोड़ लो, ठीक है, ये टोटल जोड़ दिया गया तो ये टोटल निकला 543 231, ठीक है। तो अब इसको हम पीछे चलते हैं, यहां पे 543 231 डिवाइडेड बाय 543 प्लस 233 that is Lok Sabha plus Rajya Sabha, ये वैल्यू आ रही है 700 के आसपास, ठीक बात है, आ गई, आ गई, अच्छी बात है। अब इसके बाद आगे क्या करें, इसके बाद आगे करना है कि पहले इनका कोटा देखो, राष्ट्रपति जी को कितना कोटा चाहिए। ये कोटा पाने के लिए ये क्या करेंगे, ये total number of valid votes पहले, पहले काउंट होंगे, कितने वोट पड़, कितने वोट पड़े गए हैं। तो 543 231 प्लस 543 231 ऐसे करके आएगा, 10 लाख के अराउंड आएगा। 10 लाख फिगर ये आ चुका है, दस लाख अट्ठानवे हजार is the total value of votes and दस lakh seventy nine thousand are the valid votes.
क्योंकि कुछ लोग हो सकता है वहां मक्कारी कर दें, कुछ लोगों को नॉलेज नहीं होगी, कुछ लोग दिक्कत कर देंगे और उनका वोट काउंट नहीं होगा। तो ten lakh seventy nine thousand seven fifty six ये वैलिड वोट्स हैं, इनको लिखा जाएगा divided by number of post, that is एक ही राष्ट्रपति प्लस वन प्लस वन। यानी हमको इनको जब किसी भी राष्ट्रपति को जब चुन के जाना है, राष्ट्रपति बनना है, तो उनको इतनी वैल्यू ऑफ वोट चाहिए ही चाहिए, नहीं तो वो नहीं बन पाएंगे। और ये पाने के लिए वो लगेगा मेथड सिंगल ट्रांसफरेबल वोट, जो हमने अभी पीछे देखा था। कैसे देखा था कि ए बी सी तीन कैंडिडेट हैं। अब द्रौपदी मुर्मू जी के सामने थे यशवंत सिन्हा जी, तो इन्होंने क्या किया, जब इलेक्शन में खड़े हुए दोनों, तो इन्होंने वोट पाए हैं छह लाख छियासठ हजार अट्ठाईस। इसमें एनडीए और अदर्स बाकी <clears throat> बाकी पार्टीज के लोगों ने वोट डाले, और यशवंत सिन्हा जी को जो अपोजिशन में कैंडिडेट थे इनको मिले चार लाख तेरह हजार सात सौ अट्ठाईस वोट्स। ये हार गए। पहले ही पहले ही प्रेफरेंस में लोगों ने बता दिया कि हमको द्रौपदी मुर्मू जी चाहिए एज ए महामहिम, हमारे महामहिम के तौर पे। और अकेले बीजेपी पार्टी ने एमपी एमएलए सारे मिला के पूरे देश के, इन्होंने चार लाख अट्ठावन हजार छत्तीस वोट दिए हैं, मतलब वोट की वैल्यू दी हुई है। तो इससे हमें समझ में आ रहा है कि अच्छा ऐसे हो रहा है। अभी पीआरएसटीवी मेथड एक बार और समझ लेते हैं, क्योंकि हो सकता है किसी किसी को डाउट हो। बहुत रफ एग्जांपल के तौर पे समझना कैसे हो रहा है। मान लो टोटल वैल्यू ऑफ वोट्स आ रही है बीस हजार, ठीक है। अब बीस हजार में से हमें एक राष्ट्रपति बनवाना है, तो बीस हजार डिवाइडेड बाय वन प्लस वन, एक number of post plus one plus one, ये फॉर्मूला है, फॉर्मूला ये, इसको याद करना पड़ेगा। तो यानी कि दस हजार एक इज द इलेक्टोरल कोटा, जो इलेक्टोरल कोटा पार कर लिया वो जीत जाएगा। अब फिर वोट पड़े, वोट पड़ते ही हमने देखा कि ए बी और सी तीन कैंडिडेट थे, इनको मिले, मान लेते हैं ये एग्जाम्पल है, इनको मिले पचहत्तर सौ, इनको मिले तिरसठ सौ, इनको मिले बासठ सौ। अब हमें यहां से देखने में लग रहा है कि साहब ए के पास सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा वोट्स थे। फिर हमने देखा पीआरएसटीवी मेथड लगाओ, अब जो सी सबसे बेचारा कमजोर था उसके वोट को हमने ले लिया कि तुम तो चलो, कैंडिडेट सी इज एलिमिनेटेड, इनका काम हो गया, और इसके votes will be transferred while voting for candidate C. हम देखेंगे कि लोगों ने सेकंड प्रेफरेंस किस किस को दी है, कितने लोगों ने बी को दिया है, कितने लोगों ने ए को दिया है। तो अगर बी को चार हजार नौ सौ पचास लोगों ने मान लो दिया था कि चार हजार नौ सौ पचास लोग कह रहे थे कि हमको चाहिए था बी अगर सी ना हो तो, और बारह सौ पचास लोग कह रहे थे कि हमको चाहिए था ए अगर, अगर सी ना हो तो। तो अब ये दोनों के दोनों इन दोनों में काउंट, इन दोनों में ऐड हो जाएंगे। दैट इज पिचहत्तर सौ यहां से उठाया और यहां से उठा लिया भैया, ये हमारा बारह सौ पचास, ये पहुंच गया सत्तासी पचास। और फिर बी को देखा, बी के बाद तिरसठ सौ थे, फिर चार हजार नौ सौ पचास जोड़ दिए गए, ये जोड़ दिए गए। अब यहां पे ग्यारह हजार दो सौ पचास आ गया और बी ने वो कोटा क्रॉस कर लिया। जो पहले दिख रहा था कि ए जीत रहा है, वो पीआरएसटीवी मेथड के बाद समझ में आया कि नहीं, बी है वो चैंपियन, वो बी जीतेगा। Here B cross the required quota of दस हजार एक and B will be declared the winner.
सिंपल है, समझ में आया? नहीं आया डाउट पूछना, बताया जाएगा। नाउ आगे चलते हैं। ये वो स्टेट वाइज डेटा है जो हमने यूज किया है। हम देख रहे हैं कि एक आंध्रा स्टेट है, उसमें 175 एमएलए होते हैं, ठीक है, होते हैं तो होते ही होंगे। नाउ एक वोट की वैल्यू, उसके एक वोट की वैल्यू हम निकाल चुके हैं। वो कैसे निकाली है? आंध्रा की पॉपुलेशन, पॉपुलेशन डिवाइडेड बाय 175, सिंपल बात, इंटू 1000 कर दो, इंटू, इसको आगे लिख दें वरना समझ में नहीं आएगा, इंटू 1000, तो एक वोट की वैल्यू निकली वन फोर्टी, ये वही वन फिफ्टी नाइन। अब हमें टोटल इस आंध्रा की वैल्यू निकालनी है, तो ये आ गई 27,825। ऐसे ही करके हमने सबकी निकाल ली। अब सिक्किम का हाल देखो, सिक्किम की population divided by their MLAs, वो आती है 7। अब बत्तीस इंटू सात कर दो, 224 इनके पूरे, पूरे एमएलएज की वोट की वैल्यू है, काउंट कर लिया। इन सबको जब जोड़ लिया, इन सारों को, दिल्ली और यूटी भी जोड़ के, ये, ये दिल्ली और पुडुचेरी जोड़ के, तो असेंबली में टोटल लोग आ रहे हैं 4033। इन सब के वोट्स की वैल्यू बराबर ऐसे टोटल आ रही है five forty three two, two thirty one. Now Lok Sabha, Rajya Sabha 543 members, एक वोट की वैल्यू 700, और ये टोटल ये आ गया, इसका टोटल ये आ गया, सब पूरे को टोटल कर दिया दस लाख छियासी हजार फोर थर्टी वन। अब ये इतने इतने टोटल वोट्स होते, पर किसी ना किसी एमपी एमएलए ने गलती कर दी, उनसे समझ में नहीं आया उन्हें, और उन्होंने कोई वैलिड तरीके से वोट नहीं डाला, तो उनका वोट काउंट नहीं हुआ। वो वोट फिर कम हो जाएंगे थोड़े से, क्योंकि इनवैलिड वोट्स को काउंट नहीं कर सकते हैं। अब वो टोटल आएगा ten lakh seventy nine thousand कुछ, क्योंकि दो चार हजार वैल्यू कम हो जाती है ऊपर नीचे। फिर डिवाइडेड बाय टू प्लस वन, ये कोटा बनेगा हमारा। इस कोटा को क्रॉस करना है, इस कोटा को क्रॉस करने के लिए पूरा सिंगल ट्रांसफरेबल वोट वाला प्रोसेस दोबारा से लाया जाएगा, उसको फिर करना पड़ेगा। ये आपकी जॉब होगी लोकसभा सचिवालय में, कैबिनेट सचिवालय में करवाना पड़ेगा ये सब जाके काम। इलेक्शन कमीशन नहीं करवाता, ये वाला इलेक्शन नहीं करवा सकता। Now some members of the constituent assembly suggested that president should be elected by MPs alone, कि एमपी को चुनवाने दो ना, एमपी ही तो चुनेंगे। पर कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रेफर किया है, जो हमारे, जो हमारे संविधान निर्माता थे, इन्होंने बोला था कि यार ये जो पार्लियामेंट है ये एक ही सिंगल पार्टी में ज्यादातर दिखता है कि भाई पार्लियामेंट जो आ रहा है उसमें जो भी मेजोरिटी पार्टी होगी वो रूल कर रही होगी, तो जाहिर बात है कि उनका कैंडिडेट भी उन्हीं की पसंद का होगा। इसके लिए जरूरी है, अगर होमोजेनिटी बना के रखनी है, अगर पूरे देश का रिप्रेजेंटेशन आपको चाहिए, तो इसलिए आप स्टेट के एमएलएस को भी उठाओ, उनसे बोलो कि आपकी भी, आपका भी फर्ज बनता है कि देश का राष्ट्रपति चुनवाने में आपका रोल है। तो इसीलिए MLAs of state in electoral college makes the president representative of the union and state equally, कि खाली यूनियन की ही जिम्मेदारी ना बन जाए, खाली यूनियन ही ऐसा ना देखे कि अच्छा यूनियन का ही राष्ट्रपति चुना जा रहा है, नहीं, स्टेट्स के भी चुनवाए जाते हैं। अब देखो ये सारे हमारे राष्ट्रपति थे, राजेंद्र प्रसाद जी दो बार चुने गए हैं। और इसके अलावा वीवी गिरी जी ये भी थे, ये, ये पहले उपराष्ट्रपति थे फिर राष्ट्रपति बने, तो काफी ये सारे हमारे, अभी द्रौपदी मुर्मू जी हैं, तो ये अभी ये इनका वोट काउंट है। देखो इस समय इन्होंने तिरासी परसेंट वोट सिक्योर किए थे। अब यहाँ पे आके द्रौपदी मुर्मू जी ने हम देखते हैं कि चौंसठ परसेंट वोट सिक्योर किए हुए हैं, ठीक है। और इनके ये ऑपोजिशन थे यशवंत सिन्हा जी। आपको ये नाम याद आ रहा है क्या? T N Seshan ji, T N Seshan ji, ये नाम के बारे में अगर पता हो तो मुझे। तो अब आर्टिकल इकहत्तर की बात करते हैं। जब भी कोई भी अगर क्वेश्चन आएगा, कोई भी अगर डाउट आएगा in connection with the election of president और vice president, that shall be inquired into and decided by the Supreme Court alone, whose decision shall be final. जब भी इनके डिसीजन, इनके इलेक्शन के डिसीजन के ऊपर कोई सवाल उठेगा, कोई डाउट, कोई डिस्प्यूट, कोई केस कुछ भी आएगा, तब खाली सुप्रीम कोर्ट ही सुनेगा और सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन फाइनल होगा। अब election of a person as president can not be challenge on the ground that the electoral college was incomplete, कि एमएलए सारे नहीं थे, किसी स्टेट में दो चार एमएलए कम थे या दो चार वैकेंसियां हैं या एमपी सारे के सारे नहीं थे, तो इसका मतलब ये नहीं इलेक्टोरल कॉलेज पूरा नहीं है, नहीं, जितने लोग हैं वो सब वोट दे रहे हैं। ये बताओ कि वोट देने में कोई दिक्कत तो नहीं हुई थी या कोई हेराफेरी तो नहीं हुई है। खाली if the election of a person as president is declared void by the Supreme Court, acts done by him before the date of such declaration are not invalidated and continue to remain in force. ये रहेंगे। अगर कोई राष्ट्रपति है और वो जीत गए इलेक्शन और फिर उनके इलेक्शन के ऊपर चर्चा हुई, सुप्रीम कोर्ट में गया वो केस और सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ये तो गलती हो गई थी, तुम राष्ट्रपति बने कैसे? तो राष्ट्रपति जी कहेंगे मैं तो बन गया अब तो। तो बोले कि अब उतर जाओ, ठीक है, जो काम करके आ गए हो वो छोड़ दो, अब छोड़ दो, कोई बात नहीं, उस पर अब कोई क्वेश्चन नहीं उठेगा। क्यों? क्योंकि उस गद्दी का सम्मान है। उस गद्दी पे बैठे हुए पर्सन के हाथ में जो कलम है वो उस, वो कलम ऑफिशिएट करती है देश के काम। देश, देश जो चलता है वो इनकी गद्दी से चलता है। नाउ अब उस गद्दी के सम्मान की वजह से इन्होंने अगर कोई काम ऐसे किए होंगे तो उस कामों को क्वेश्चन नहीं करेंगे, कोई बात नहीं, ठीक है, राष्ट्रपति थे, राष्ट्रपति हैं, कोई बात नहीं। तो ऐसे होता है। अब इनकी क्वालिफिकेशन देख लो। क्वालिफिकेशन क्या क्या? पहली बात तो वो चैप्टर सेवन पढ़ के आने चाहिए लक्ष्मीकांत का, यहाँ के सिटीजन होने चाहिए वो, सही बात है। फिर उसके बाद पैंतीस की उम्र से कम ना हो, फिर वो मेंबर ऑफ लोकसभा बनने के लायक होने चाहिए कि लोकसभा के एमपी बन सके वो, इतनी क्वालिफिकेशन उनकी ऑलरेडी हो। नाउ जो इनका नामांकन जब होगा, ऐसे पचास लोग हों जो इनका नामांकन प्रपोज करें कि साहब हम चाहते हैं कि ये बने, और ऐसे पचास लोग हों जो इस प्रपोजल को सेकंड करें कि बोले कि हाँ हम, कि हाँ ये, ये पचास लोग सही कह रहे हैं, हम पचास लोग इनके साथ हैं। तो इसको बोलते हैं कि पचास लोग, जो पचास इलेक्टर्स हैं, जो पचास बाद में चुनेंगे, तो ये लोग पचास लोग कह रहे हैं साहब हम तो प्रपोज कर रहे हैं एक्स वाई जेड पर्सन का नाम, और पचास लोग अलग से ये बोलें कि हाँ सर हम इन पचास लोगों का समर्थन करते हैं, ठीक बात है। And he should not hold any office of profit, कोई भी ऐसा कोई ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं होल्ड करें वो जो कि थोड़ा सा लगे कि हाँ इस पे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ सकता है। जैसे वो किसी ओएनजीसी के बोर्ड के चेयरमैन नहीं हो सकते, जैसे वो किसी इंडियन ऑयल के डायरेक्टर नहीं हो सकते हैं, जैसे वो इसरो के साइंटिस्ट हो सकते हैं पर इसरो में ऑफिसर नहीं हो सकते। समझ गए ना किसकी बात कर रहा हूं? तो sitting president, vice president, governor और मिनिस्टर ऑफ यूनियन और state are not deemed to be hold any office of profit. यानी कहने का मतलब क्या है कि कुल मिला के ये है कि इन पोस्ट पे जो लोग बैठे हुए हैं तो ये बहुत ही ऑनरेबल पोस्ट है, बहुत बड़ी पोस्ट है, सम्मानजनक पोस्ट है। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर एक बार ये लोग इस, इस जगह पे बैठ गए हैं तो दोबारा नहीं बैठ सकते हैं। बैठ सकते हैं, बिल्कुल बैठ सकते हैं। इस जगह पे बैठे हैं और इनको अगर जाना है कोई अगर राष्ट्रपति के नामांकन के लिए, ये जा सकते हैं लोग, क्योंकि खुद ऑनरेबल लोग हैं और ऑनरेबल गद्दी पे बैठे हैं और एक और सबसे हाईएस्ट पोस्ट पे बैठने जा रहे हैं, तो क्यों नहीं बैठे। नाउ सिक्योरिटी डिपॉजिट, ये एक मजाक है। सिक्योरिटी डिपॉजिट क्या है कि आरबीआई में पंद्रह हजार रुपए इनको जमा करवाने पड़ते हैं, जो नामांकन करता है, जो अपना कैंडिडेचर देता है कि हाँ साहब मैं खड़ा होना चाहता हूं इलेक्शन में, तो वो क्या करता है, एक छोटा बॉन्ड जैसा भरता है, फॉर्मेलिटी है। पंद्रह हजार रुपए आरबीआई में जमा होते हैं और ये जमा और ये जमा आपको वापस मिल जाते हैं। पर अगर आपने one by six, one six से अगर कम वोट पाए तो पंद्रह हजार रुपए आपके, आपके चले जाएंगे, ऐसा आरबीआई कहती है। ठीक है, अब सत्तानवे से पहले तक ये था केवल दस प्रपोजर्स और दस सेकेंडर्स और सिक्योरिटी डिपॉजिट था ढाई हजार रुपए। क्या ही था ये, तो ठीक है, देश की देश के महामहिम की कुर्सी की बात है, तो ऐसा ही होता है। नाउ कम्स कि जब ये इलेक्ट हो जाते हैं तो ये एक पहले लेते हैं शपथ, ये भगवान के साक्षी, ये भगवान को साक्षी मान के एक शपथ लेते हैं और ये शपथ दिलवाते हैं इनको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, मुख्य न्यायाधीश। अब <clears throat> अगर ये नहीं होंगे तो जो भी सीनियर मोस्ट जज होंगे सुप्रीम कोर्ट के, वो इन्हें वो इन्हें फिर शपथ दिलवाएंगे। जैसे द्रौपदी मुर्मू जी को जब शपथ दिलवाई थी तो हमारे सीजेआई ने दिलवाई थी। सीजेआई का नाम पता है ये कौन है सीजेआई? नाउ इनकी शपथ के पार्ट होते हैं to faithfully execute the office, के पूरी निष्ठा के साथ, पूरे कर्तव्य के साथ अपने ऑफिस का आह्वान, अपने ऑफिस का कार्यवाहन करूंगा। ठीक है, to preserve, protect and defend the constitution and the law, के पूरी क्षमता के साथ अपने संविधान की, अपने कानून की हिफाजत करूंगा। Now to devote himself to the service and wellbeing of the people of India, कि लोगों की सेवा में अर्पित हो जाऊंगा। नाउ अगर any other person acting as president और discharging duties of the president also undertakes this similar oath, कि इस गद्दी पे अगर आप बैठने जा रहे हो, भले ही खुद पर्सन जो जीत के गया है या अगर वो पर्सन नहीं है गद्दी पे, तो इनके नाम पे कार्यवाहक कोई वाइस President कोई अगर बैठ के काम कर रहा है तो काम करने से पहले वो भी ऐसी शपथ ले कि इस गद्दी पे बैठने से पहले आपको शपथ लेनी पड़ेगी। ये बहुत मैंडेटरी काम है, ये ये सबूत देता है कि हाँ आप निष्ठा से काम करोगे।
अब इनके राष्ट्रपति के ऑफिस की कंडीशन कैसी है कि इनको क्या क्या इनको मिलना चाहिए। ही फर्स्ट ऑफ ऑल वो मेंबर नहीं हो सकते किसी भी हाउस ऑफ पार्लियामेंट के या हाउस ऑफ स्टेट लेजिस्लेचर के। अगर हैं, अगर हैं तो वो उसी दिन से मान लिए जाएंगे कि उन्होंने गद्दी छोड़ दी है, इन्होंने अपनी सीट छोड़ दी है लोकसभा की या विधानसभा की जहां पे ये पहले थे, जिस दिन से वो राष्ट्रपति के ऑफिस में गए हैं। मतलब in, in any such case he is deemed to have vacated his office in that house on the date on which he enters upon his office as president. जिस दिन से वो राष्ट्रपति की कुर्सी पर बैठे उस दिन से ही ऑटोमेटिक उनकी लोकसभा की सीट या विधानसभा की सीट या कहीं और की जहां भी वो थे तो वो सीट उनकी चली जाएगी ऑटोमेटिक। और कोई और ऑफिस ऑफ प्रॉफिट वो यूज नहीं करेंगे, कोई और ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के वो ऐसे नहीं होंगे, वो और कहीं और कहीं से कमाई कर रहे हैं, ये नहीं हो सकता। He is entitled without payment of rent to the use for his personal purposes the official residence of Rashtrapati Bhavan, Raisina Hills. Rashtrapati Bhavan का वो रह सकते हैं जब तक वो राष्ट्रपति हैं और उन्हें कोई किराया नहीं देना है, वो एंटाइटल्ड हैं, वो उन्हीं का घर है और वहीं पे वो रहेंगे। He is entitled to emoluments, allowances and privileges determined by the parliament. ये पार्लियामेंट तय करेगा कि इनको क्या-क्या मिलेगा, इनको क्या पैसा मिलेगा, इनको क्या, इनको क्या, अ, जो इनको इनकी सर्विस के लिए जो इन्हें पैसा मिलेगा, जो इन्हें अकाउंट में जो इनके आएगा, जो इनकी इनकम होगी वो, और जो जो इनके अलाउंस जो इनको मिलते हैं कि इनके, अ, फ़ोन के बिल, टेलीफोन के बिल, इंटरनेट के बिल, सारे आने जाने का, गाड़ी, पेट्रोल, सारी चीज़ें, ये सारी पार्लियामेंट तय करेगा। And these can not be change during the term of office. जब तक वो सत-, जब तक वो पावर में है तब तक तो वही रहेंगी, चाहे, चाहे आप, चाहे आप कुछ भी करा लो, नहीं, नहीं वो कम हो सकती। ऐसा नहीं हो सकता कि आप राष्ट्रपति से खफा हो तो आपने राष्ट्रपति की सैलरी कम कर दी, नहीं, ये नहीं हो सकता। 2018 में पार्लियामेंट ने ये पास किया था और राष्ट्रपति की सैलरी बना दी गई 5 लाख पर मंथ। 60 लाख मही, 60 लाख साल के वो आदमी हैं, तो 60 लाख उनकी कमाई है और ये हाईएस्ट ऑफिस है देश का, तो इससे बड़ी, इससे बड़ी सैलरी किसी की नहीं हो सकती सरकार में ऑफिशियल। नाउ पेंशन इनको मिलेगी 50% ऑफ हिज लास्ट सैलरी, जो इनको आखिरी सैलरी मिलेगी। अलाउंस इनको मिलते हैं 1 लाख रुपए तक के पूरे साल के, दैट इज ट्रैवल में, आने जाने में, कोई और फुल फर्निश्ड इनको होम मिलता है दूसरी जगह पे, तो वो सब सारी चीजें। और अगर इनकी मृत्यु हो जाए तो जो इनके, जो इनके जो बेटर हाफ होंगे, पति या पत्नी जो रह गए हैं, तो वो मिलेगा उनको 50% उनकी पेंशन का। पेंशन तो मिल रही थी इनको, पेंशन मिलेगी 50% ऑफ सैलरी वो मिलेगी। अब अगर राष्ट्रपति की रिटायर होने के बाद उनकी मृत्यु हो जाए और उनकी बीवी या पत्नी या पति जो भी हैं उनके स्पाउस हैं, तो उनको इस 50% का भी 50% मिला करेगा, मिलेगा जरूर। ये इनका, ये इनका हक है कि इन्होंने देश की सेवा करी है, देश के हाईएस्ट ऑफिस में बैठे हैं, तो इनका भैया सम्मान है। नाउ प्रिविलेजेस एंड इम्यूनिटीज, ये देखो इनकी खासियत कि जब तक ये ऑफिस में हैं तो इन ये पूरी इम्यूनिटी एंजॉय करते हैं, कोई इनके पास लीगल लायबिलिटी नहीं है, ये अपने ऑफिस में रह के ये कोई भी काम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जब तक ये ऑफिस में हैं, he is immune from criminal proceedings even personal. इनके खिलाफ कोई भी पर्सनल क्रिमिनल प्रोसीडिंग चालू नहीं की जा सकती है। He can not be arrested और इम्प्रिजन्ड। अगर आपको कुछ करना ही है, कोई आपको राष्ट्रपति से बहुत ज्यादा रंजिश है, तो आप क्या कर सकते हो कि पहले उनको दो महीने का नोटिस दोगे राष्ट्रपति को, फिर उनको बोलोगे कि दो महीने बाद सर आपको नोटिस दे दिया था मैंने, और अब मैं आपके खिलाफ सिविल प्रोसीडिंग चालू करूंगा, और ये मैं करूंगा सिर्फ आपके पर्सनल एक्ट के लिए जो आपने किए हैं, ना कि आपके ऑफिशियल एक्ट के लिए। बस यही हो सकता है इनके ऊपर। और राष्ट्रपति के ऊपर आप कुछ नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो देश की हाईएस्ट गद्दी पे बैठे हैं, हाईएस्ट सीट ऑफ पावर है वो, वो जो रायसीना हिल्स है, ये पता है ना रायसीना हिल्स की कहानी, रायसीना हिल्स। तो यहां पे रायसीना हिल्स क्या था, दिल्ली में एक पहाड़ था छोटा सा, जिसको कि उड़ा के बम से उड़ा दिया गया, और इसको अंग्रेजों ने फिर यहाँ पे बनाया था, आ, ये इनका वाइस रॉय का हाउस, तो वाइस रॉय रहते थे। फिर वाइस रॉय जब चले गए, उनका, उनकी सेवा समाप्त हो गई। फिर यहाँ पे रायसीना हिल्स पे बैठी हमारी देश की सबसे बड़ी प-, सबसे बड़ी सीट, जिसका नाम है राष्ट्रपति भवन, और वहां पे राष्ट्रपति निवास करते हैं, जहाँ के मुगल गार्डन में, या मुगल गार्डन का नाम तो अब तो चेंज हो गया है, और वहां पे अब जाके अमृत उद्यान में आप जाके वहां खड़े हो सकते हो, वहां पे जाके फोटो वोटो खींच सकते हो, और आप जा सकते हो राष्ट्रपति भवन में, आप विजिट कर सकते हो, पर आपको बहुत सारे आईडी पास बनवाने पड़ेंगे क्योंकि इतने बड़े, इतने बड़े देश के मुखिया वहां रहते हैं, तो थोड़ी सिक्योरिटी की प्रॉब्लम है, पर लेकिन जाना चाहिए। एनीवे आगे चलते हैं। जब इनका टर्म कैसा जब होगा, पांच साल का होगा पहली बात तो, और ये अपना रेजिग्नेशन किसको देते हैं कि साहब मुझे नहीं रहना राष्ट्रपति, बहुत काम कर लिया मैंने, तो ये अपना रेजिग्नेशन, रेजिग्नेशन देते हैं उपराष्ट्रपति को, अपने इनसे जस्ट नीचे वाले को, छोटे वाले को, कि एक काम करो अब मैं जा रहा हूं, तुम संभाल लेना, देख लेना। Now he is eligible for re election for any number of times. ये बात है, क्यों नहीं हो? क्योंकि जब आप इतने अच्छे हो, आप देश की हाईएस्ट कुर्सी पे बैठे हो, तो आप दोबारा क्यों नहीं आ सकते इस जगह पे? आ ही सकते हो बिल्कुल, मोस्ट वेलकम, क्योंकि आप यहां तक आ गए मतलब आप में, मतलब आप एकदम सज्जन बढ़िया आदमी हो, क्या ही दिक्कत है, दोबारा आइए। अब यूएस में ये चीज खाली दो टाइम है, दो बार हुई थी। कौन से कौन से ईयर में हुए थे बराक ओबामा जी, पता है? Now can hold office beyond his term of five years, कब? Until his successor assumes office, कि जब तक उनके आगे आने वाले जो ऑफिसर होंगे तो तब तक तो ये ऑफिस में रह सकते हैं। पांच साल पूरे हो गए पर अभी तक अगला राष्ट्रपति चुन के नहीं आ पा रहा है, या गए हुए हैं कहीं बाहर, या बाहर आने में उनको भी छह महीने लग जाएंगे, जो भी बात है, तो वो उतने समय के लिए तब तक और राष्ट्रपति रह सकते हैं और उनको वही फैसिलिटी, वही सुविधाएं, वही सैलरी सब कुछ मुहैया होगी जो उनको अभी हो रही है। बस ये होगा। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट आएगा कि हमको देखना है जब इन्हें हटाना होगा। मान लो कोई इतना बड़ा राष्ट्रपति इतनी अच्छी गद्दी पे है, पर उन्होंने कुछ ऐसा कर ही दिया कि नहीं झेल पा रहे, नहीं, नहीं अच्छे लग रहे, तब क्या करें? तब ऐसे में उनका, उनके खिलाफ होगा महाभियोग, महा, महा अभियोग, ऐसे लिखा जाता है शायद, है ना, बताना मुझे अगर मैंने गलती करी हो तो। तो ये है इनके खिलाफ, ये मच्छा लग रहा है मुझे, खैर बताना अगर ये हाँ की स्पेलिंग सही है तो नहीं। तो इंपीचमेंट में impeachment for violation of constitution, बस यही दिया हुआ है संविधान ने। संविधान ने इसके आगे कुछ नहीं बताया कि क्या वायलेशन हो सकता है संविधान का, नहीं है। यूएस में बहुत बहुत तरीके से लिखा हुआ है कि क्या कब कब आप लगवा सकते हो। नाउ इसका फ्रेज का कोई डेफिनेशन नहीं दी संविधान ने। ये can be initiated by either house, Lok Sabha या राज्यसभा, किसी भी लोकसभा राज्यसभा में इस इंपीचमेंट का प्रोसेस शुरू की जा सकती है अगर एक चौथाई लोग और एक चौथाई लोग उस हाउस के हों, वो साइन कर दें और रा-, और राष्ट्रपति को चौदह दिन का नोटिस दे दें कि राष्ट्रपति जी हम आपके खिलाफ महाभियोग अभियान चलवाने वाले हैं, वी आर सॉरी। और ये रेजोल्यूशन पास होना चाहिए by majority of two third of total membership of the house. ये स्पेशल मेजोरिटी के भी ऊपर है। ये बहुत बड़ी बात है कि आप राष्ट्रपति को गद्दी उतारने वाले हो तो मतलब पूरे पार्लियामेंट की सहमति चाहिए ऑलमोस्ट। मतलब जो 543 लोग हैं ये सारे के सारे लोकसभा के, इनमें से टू थर्ड लोग एक साथ खड़े होकर बोलें। स्पेशल मेजोरिटी में क्या होता है, प्रेजेंट एंड वोटिंग टू थर्ड हो और टोटल का 50% हो। नहीं, यहाँ पे चाहिए टोटल का ही 50% से ऊपर, टू थर्ड। तो ये चाहिए यहाँ पे। मेजो-, स्पेशल मेजोरिटी नहीं चलती है यहाँ पे, यहाँ चलती है बड़ी, सबसे बड़ी मेजोरिटी। यहाँ पे कौन कौन वोट करेगा, elected plus nominated members of Lok Sabha Rajya Sabha, ये दोनों करेंगे। इलेक्शन करते समय, इलेक्शन में वोट डालते समय खाली इलेक्टेड लोग वोट डालते हैं और ये लोग वोट नहीं डालते हैं। पर गद्दी से उतारने के समय ये लोग एक्टिव हो जाते हैं, इनका ये काम है। और ये काम कभी होता ही नहीं है हमारे यहाँ, कभी हुआ ही नहीं है। It is sent to the other house for investigating of the charges. फिर जब एक हाउस से पारित हो गया, इतनी बड़ी, इतनी बड़ी आबादी के साथ, ये दो, ये दो तिहाई लोग खड़े होकर बोल रहे हैं कि हाँ साहब ये राष्ट्रपति नहीं चाहिए हमको, इनको उतारो, तब दूसरे हाउस में जाएगा, चाहे लोकसभा से राज्यसभा में जाए, चाहे राज्यसभा से लोकसभा में जाए, कहीं भी जाएगा। दूसरे हाउस में जाके वो इन्वेस्टिगेट करेगा, वो हाउस, वो लोग जितने भी लोग हैं वो वहां पे, कि ये सच बात थी क्या, देखें क्या हुआ है। Now second house acts as investigating authority, ये एक्ट कर रहा है इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटी की तरह। President has the right to defend himself और बाय अटॉर्नी ऑफ his choice. राष्ट्रपति के पास ये अधिकार है भाई कि तुम अपनी बात कहलवाओ जाके कि तुमको क्यों हटाया जा रहा है, जरा बताओ, अपना, अपनी सफाई दो, या अपने, या अपने एक अटॉर्नी को भेजो, अपने वकील को भेजो। Now if other house also suggest, also sustains the charges and passes the impeachment, तब तो वो गए with same majority, two third of total majority, president stands impeached, खत्म हो गया काम। अब ये जो आप देख रहे हो कि जब ये, कि जब ये क्वासी जुडिशियल प्रोसीडिंग हो रही है पार्लियामेंट में, तो क्योंकि इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गया है, पार्लियामेंट ने जुडिशरी वाला काम भी उठा लिया है कि लाओ देखें जरा चार्ज सही है कि नहीं। क्वेश्चन ऑफ लॉ है, क्वेश्चन ऑफ लॉ की बात हो रही है, क्वेश्चन ऑफ फैक्ट की बात हो रही है कि ऐसा कौन सा वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हो गया है जिनकी वजह से राष्ट्रपति को हटाया जा रहा है, और एक हाउस कह रहा है कि दो तिहाई से ज्यादा लोग खड़े होकर हाँ कह रहे हैं कि इनको हटाओ। तो पढ़ी, पहले पढ़ा जाए इसको कि क्या बिगड़ गया, ऐसी बात क्या, क्या खराब हो गई है। नाउ इसमें एक चीज देख लो जो मैंने आपको पहले बताया, नॉमिनेटेड मेंबर जो होते हैं लोकसभा राज्यसभा के, they participate though they do not participate in his election.
देख रहे हो, जब उनको चुनना था तब तो उनको नहीं बोला गया, पर जब इनको उतारना है गद्दी से तब सचिन तेंदुलकर जी, ऐसे लोग, अमिताभ बच्चन जी, ऐसे लोग, जया बच्चन जी, ऐसे लोग तब जाएँगे और ये लोग जाके वहाँ पे फिर वोट करेंगे। Elected members of the legislative assemblies of the state and UTs of Delhi and Puducherry do not participate, though they participate in his election. तब इनकी, तब, तब इनकी जरूरत नहीं है। इंपीचमेंट हो रहा है वो पार्लियामेंट करेगी, क्योंकि पार्लियामेंट का रोजमर्रा का काम है, राष्ट्रपति से, राष्ट्रपति भवन से कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। नो President हमारे यहाँ, thank God कि हमारे यहाँ कोई President कभी इंपीच नहीं हुआ है। जय हो प्रभु, कम से कम ये नहीं किया हमने। Now word impeachment is exclusively used for the President in our constitution. जब सीजेआई का रिमूवल करना होता है, सीजेआई को गद्दी से उतारना होता है, तब भी इंपीचमेंट ही प्रोसेस भाई <clears throat> जनरेट होती है। पर जो इंपीचमेंट वर्ड है, एक्चुअल वर्ड है, वो खाली राष्ट्रपति के लिए रखा भाई, रिजर्व किया हुआ है, क्योंकि देश के महामहिम है, देश के सबसे बड़े head of, head of state है भाई, तो इनके लिए इंपीचमेंट होगा, बाकियों के लिए रिमूवल वर्ड यूज करते हैं। For others it is removal, बस साफ बात है। अब इसमें चाहे सीजेआई हो या सीएजी हो या यूपीएससी चेयरमैन हो, ये कोई भी हो, ये इसके बाद सारे के सारे जितने लोग होते हैं इनका रिमूवल होता है, राष्ट्रपति का इंपीचमेंट होता है। बस ये बात समझ में आई। नाउ फर्क देख लो, इंपीचमेंट ऑफ Indian President और इंपीचमेंट ऑफ अमेरिकन President, क्या क्या फर्क है। सबसे पहली बात कि यहाँ पे ग्राउंड है खाली एक ही कारण लिखा हुआ है, वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान का वायलेशन हो गया, संविधान का हनन हो गया। कैसे हुआ, क्या हुआ, समझ में नहीं आ रहा, संविधान ने नहीं बताया। यहाँ सारा का सारा आर्टिकल 1, आर्टिकल 2, इसमें सब लिखा हुआ है इनके यू, इनके यूएस के ये भाई राष्ट्रपति में, ये भाई यहाँ पे कि अगर इन्होंने गद्दारी करी, अगर इन्होंने रिश्वत ली या कोई ऐसा हाई क्राइम्स एंड मिसडिमीनर कर दिया, तब ये उतारे जाएँगे, तब ये उतारे जाएँगे। And can be initiated only by the lower house, that is the house of representative. वहाँ जो लोअर हाउस है, वहाँ का जो लोकसभा है, खाली वहाँ पे इनिशिएट हो सकती है, यहाँ पे किसी भी हाउस में हो सकती है, either house. The charges should be signed by 1/4 members and 14 days prior notice should be given. सही बात है, ठीक है। Now impeachment motion needs to be passed by 2/3 of total majority of each house. यहाँ पे it is by simple majority. पास हो गया तो हो गया। अगर लोग बैठे हैं, 50% लोगों ने कह दिया डन, ओके हटा दो, तो हटा दिए जाएँगे। फिर जब यहाँ हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से पचास, पच-, से 50% लोगों ने बोला बाहर कर दो इनको, तो फिर इसके बाद ये, तो इसके बाद ये बिल पास, पास हुआ मान लिया जाएगा। फिर ये बिल जाएगा सेकंड हाउस में, और सेकंड हाउस जो सेनेट होती है वहाँ की, वो एक्ट करती है एज अ कोर्ट। वहाँ पे senate is a judicial body also. जब वो राष्ट्रपति के महाभियोग के खिलाफ जब वो सुना, जब वो सुनवाई कर रही है, तो सेनेट एक्चुअली में पूरी हियरिंग करती है, राष्ट्रपति के पूरे चार्जेस को पढ़ती है, भाई क्या चार्जेस लगे इनके ऊपर, देख लो क्या हो रहा है। यहाँ पे कोई सा भी हाउस जहाँ से प्रोसीडिंग शुरू हुई वो दूसरे हाउस में गई, तो दूसरा house act as investigating body. यहाँ जुडिशियल बॉडी है, फर्क है दोनों में। If both house sustains the impeachment, president stands impeached. गए राष्ट्रपति साहब गए। यहाँ पे 2/3 of senate vote in favour of impeachment, then president stands impeached.
बिल्कुल हो सकता है लोकसभा ने कर दिया, यहाँ पे हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने पास कर दिया भाई फिफ्टी परसेंट से, यहाँ पे आए, यहाँ पे सेनेट ने पास किया, पर टू थर्ड नहीं मिल पाए उनको, रह गए, नहीं हो पाएगा। ये हमने यूएस से भी सीखा है। नाउ वैकेंसी, जब राष्ट्रपति जी चले जाएं तो क्या वजह हो सकती है कि राष्ट्रपति के राष्ट्रपति के ऑफिस में वैकेंसी आ जाए, क्या हो सकता है? तो वो एक ही तरीके से हो सकता है कि यहाँ उनकी एक्सपायरी हो जाए, उनके उनके टर्म की फाइव ईयर्स की, पाँच साल पूरे हो गए, सम, समाप्ति के समय आ चुका है, पाँच साल से राष्ट्रपति थे, अब हटाए जाएंगे, या वो इस्तीफा दे दें, या उनको रिमूव किया जाए बाय इम्पीचमेंट, या उनकी मृत्यु हो जाए, या कोई और वजह से बीमारी हो जाए, हारी हो जाए, कोई समस्या आ जाए उनको, कहीं बाहर गए हैं और दो महीने से बाहर हैं, तो ऐसे केस में when he becomes disqualified to hold office और when his election is declared void, तो ऐसे केस में वैकेंसी आ जाएगी। ठीक है, if vacancy is caused by expiry of the term, अगर वैकेंसी इनके पांच साल पूरे होने की वजह से हो रही है, तो election to fill that vacancy must be held before the expiration of term. हाँ, अगर उनका टर्म खत्म होने वाला है और पता अगले महीने खत्म हो जाएगा या दो महीने बाद खत्म हो जाएगा, तो चुनाव अभी करवा लो, अभी से अगले राष्ट्रपति की तैयारी कर लो कि राष्ट्रपति जी कौन होंगे अगले। And in case of delay outgoing president continues to hold office till his successor takes charge. अगर कोई डिले हुआ, कोई देरी हो गई, कोई इलेक्शन में कोई दिक्कत आ गई, राष्ट्रपति जी नहीं चुन पाए अगले वाले, और तब तक तो भैया तब तक पहले वाले राष्ट्रपति को गुद्दी पे रहना पड़ेगा, मजबूरी है, क्या करें, ताकि इंटररेग्नम ना हो जाए। इंटररेग्नम क्या है कि ब्रेक हो गया है, मतलब एक बार polity सरकार चल रही है, चल रही है, चल रही है, जैसे जैसे ये राष्ट्रपति जी हैं, चल रहे हैं, चल रहे हैं, चल रहे हैं, चल रहे हैं, अब ये राष्ट्रपति जी वैकेंसी हो गई है, तो हमें नया राष्ट्रपति जी जो मिलने थे वो हमें यहां से मिलने थे, पर हमें नहीं मिले, हमें मिले वो थोड़े समय आगे से। ठीक है, ये बात हुई। अब अगर ये हुआ है, इसका मतलब हो गया है ये जो बीच का एरिया है जिस समय कोई गद्दी पे नहीं है, तो ये वाली ये वाला एरिया को हम बोलते हैं इंटररेग्नम। इंटररेग्नम मतलब क्या हुआ कि जब 1649 में ऐसा हुआ था, ब्रिटेन की पार्लियामेंट ने ब्रिटेन के किंग चार्ल्स को ही मार दिया था, चौराहे पे लाके उनका सर कलम कर दिया था। तो उसके बाद जो अगला राजा आया वो 1660 में आया, किंग चार्ल्स टू। तो ये जो 11-12 साल का समय था, ये इंटररेग्नम का पीरियड था। इस समय बीच में कोई polity में हेड नहीं है, इस समय कोई बीच में कोई भी मुखिया नहीं है। तो ऐसा ना हो जाए कि भैया राष्ट्रपति जी हमारे एक जाने वाले हैं, अगले जो हैं वो देर में आएंगे और ये इनका समय पूरा हो गया तो इनको हटा दिए। नहीं नहीं नहीं, तब तक इनको रखो जब तक अगला राष्ट्रपति नहीं आ रहा है, ताकि ये कॉन्टिन्यूटी बनी रहे, ये कॉन्टिन्यूटी रहे। जब वो आ जाएंगे अगले, फिर ये फिर तो हट जाएंगे, ये फिर नए वाले संभाल लेंगे गद्दी अपनी। तो ऐसे केस में vice president don't get the chance to act as president, नहीं, इस केस में नहीं होंगे। वाइस President का चांस कभी और आएगा, इस केस में नहीं आएगा कि भैया अगर गद्दी खाली है तो मैं तो मैं जाके बैठ जाऊं। नहीं नहीं, राष्ट्रपति जी आने वाले हैं अगले, कोई समय कोई कोई डिले की बात है, कोई कोई वजह की बात है, नहीं आ पा रहे हैं, आ ही रहे हैं वो तो आ जाएंगे। इसका मतलब थोड़ी कि उपराष्ट्रपति जी जाएं चले जाएं, राष्ट्रपति भवन में जाके बैठने लग जाएं, नहीं, ऐसे नहीं हो सकता। तो उपराष्ट्रपति जी के भी अपने अपने ड्यूटीज हैं, वो अलग समय पे आती हैं। If the office falls vacant by resignation, removal, death और otherwise, then election should be held within six months from the date of the occurrence of such a vacancy. कि जब भी ऐसी कोई वैकेंसी हो तो उसके छह महीने के फिर भीतर ये इलेक्शन करवा लो, इनके नए राष्ट्रपति को चुनवा लो। And newly elected president remains in office for full term of five years, जब तक उनका अगला समय नहीं आता। Now vice president can act as president, ये हो सकता है, can act as the president until a new president is elected. If not vice president, then CJI, if not senior most judge of the Supreme Court available, act as president. ऐसा होता है कि भाई जब तक राष्ट्रपति जी नहीं है तो अब क्या करें, कोई तो चाहिए हमको। तो उपराष्ट्रपति जी को बोला कि दो दिन की बात है, दो दिन के लिए जरा आ जाओ यहाँ पे, और फिर चले जाना वापस अपनी कुर्सी पे। चले गए वो। अब राष्ट्र अब उपराष्ट्रपति भी नहीं है, तो ऐसे केस में सीजेआई साहब को, सीजेआई साहब को बोला जाता है कि सर आप देश के सबसे बड़े जज हो और आप बहुत रिस्पॉन्सिबल जज हो, तो आप एक काम करो कि आप गद्दी संभाल लो, ना राष्ट्रपति है ना उपराष्ट्रपति है, और अगर सीजेआई भी नहीं है तब सीनियर मोस्ट जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट आएंगे। ये हुआ है, हमारे यहाँ हुआ है। मई 1969 में जब जाकिर हुसैन जी की डेथ हो गई थी, वो राष्ट्रपति थे हमारे, तो उसके बाद वीवी गिरी जी बने ये President और वॉज एक्टिंग एज President. फिर इनको खुद चुनाव लड़ना था क्योंकि उपराष्ट्रपति थे पहले, तो ये उपराष्ट्रपति थे, वीपी थे, अब इनको बनना था अपना पूरा President फुल। तो इन्होंने क्या किया, पहले तो इन्होंने उप-, तो पहले इन्होंने उपराष्ट्रपति से राष्ट्रपति की भूमिका निभाई कुछ दिन, फिर उन्होंने बोला नहीं नहीं मुझे राष्ट्रपति बनना है, फिर राष्ट्रपति का इनका नामांकन हो गया, ये चुनाव ये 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 अपना चुनाव लड़े, तो इन्होंने रिजाइन कर दिया अपनी कुर्सी से। अब राष्ट्रपति भी नहीं है और राष्ट्रपति के चुनाव के लिए खुद खड़े हैं और उपराष्ट्रपति भी खाली है, तो यहाँ पे आए हमारे मोहम्मद हिदायतुल्लाह जी, सीजेआई ऑफ इंडिया उस समय, और इन्होंने एक्ट किया एज President एक महीने भर के लिए, बीस जुलाई टू बीस जुलाई टू ट्वेंटी फोर्थ अगस्त 1949। तो आज से ठीक एक दिन एक दिन बाद तक और थे ये। नाउ नेक्स्ट कम्स टू कि इनके पास पावर क्या क्या है। पावर तो इनकी बहुत है, खूब पावर है, भर भर के पावर है, पर पावर दिखा नहीं सकते, क्या करें, है ही उतनी पावर। अब powers and powers enjoyed and the functions performed by the President can be studied under these following heads. कि इनकी एग्जीक्यूटिव पावर क्या है, इनकी लेजिस्लेटिव पावर क्या है, कानून बनाने की पावर, फाइनेंशियल पावर क्या है, इनकी जुडिशियल पावर क्या है, डिप्लोमेटिक पावर क्या है, डिप्लो और हमारी मिलिट्री पावर क्या है, इमरजेंसी पावर क्या है। नाउ <clears throat> एक एक करके खोल के रखते हैं इनको। पहले पढ़ते हैं एग्जीक्यूटिव पावर को। जितना भी एग्जीक्यूटिव एक्शन होता है इस देश में, जितना भी ऑफिसर्स होते हैं जो जो कानून का पालन करवाते हैं, जितना भी काम होता है रोजमर्रा का, जितना भी कार्यपालिका जो अपना काम करती है, पूरी सिस्टम हमारा एग्जीक्यूटिव पूरा ऊपर से नीचे तक, ये सारा का सारा एक्ट करता है, एक्ट करता है इन हिज नेम, उसके नाम पे, राष्ट्रपति के नाम पे। And भाई जो राष्ट्रपति होते हैं, he makes rules specifying the manner in which the order and other instruments made and execute and executed in his or name shall be authenticated. यही बताते हैं कि देश का, कि देश का काम, काम रोजमर्रा का काम जितना भी होगा कैसे चलेगा, कौन करेगा और क्या क्या करेगा, क्या नहीं करेगा। He makes rules for more convenient transactions. ये बताते हैं कि और आसानी से कैसे काम हो, गवर्नमेंट में क्या क्या चीज़ें नहीं आए। हालांकि इनको बताया जाता है, पीएम बताते हैं इनको, तभी काम करते हैं वो, पर इनके नाम पे होता है, बोलेंगे आखिर में यही, इन्हीं को बोलना होता है। तो makes rules for more convenient transaction of the business of the union and for the allocation of the said business amongst the ministers. ये बताएंगे कि हाँ साहब, पीएम ने हमको भेजा रिपोर्ट कि आपको, आपको फाइनेंस मिनिस्ट्री को आपको एक और मिनिस्ट्री संभालनी है, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल, ठीक है साहब संभाल लेना, ठीक है। Any matter on which a decision has been taken by individual ministers but not been considered by the, by the, uh, by the council of ministers and can seek any information relating to proposals for the legislation. मतलब क्या हो सकता है कि कोई भी ऐसे, कोई भी ऐसा कोई मैटर हो सकता है जिस पे डिसीजन ले लिया हो किसी एक इंडिविजुअल मिनिस्टर ने, अब उस मिनिस्टर ने वो काम कर लिया और काउंसिल को खबर नहीं थी, पूरे मंत्रिमंडल को, तो राष्ट्रपति जी क्या कर सकते हैं, उस इंफॉर्मेशन को बुलवा सकते हैं, पूरे काउंसिल को भेज दी इन्फॉर्मेशन कि देखो आपके एक मंत्री दल के, आपके मंत्री दल के एक मंत्री ने क्या किया है, देखो जाके जरा इसको, इसको समझो। और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर फिर उस पर कंसिडर करेगा भाई हाँ किया तो है, अब मंत्री हमारा ही है, क्या करें, हमारे मंत्री है तो हमें साथ देना पड़ेगा उसका। And can seek any information relating to proposals for legislation from the prime minister. वो पीएम से सारे सवाल जवाब पूछ सकते हैं कि हाँ भाई क्या कर रहे हो तुम, क्या क्या कानून बना रहे हो तुम, कोई कानून बनाओगे कि नहीं बनाओगे, ऐसी बातें। He appoints a commission to investigate into the conditions of S Cs, S Ts and O B Cs. ये अपॉइंट करते हैं ऐसा कोई कमीशन, ऐसा कोई आयोग, जैसे आपको पता है एनसीएससी, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, तो ओबीसी, ओबीसी कमीशन ये बनवाते हैं। Now he directly administers the UTs through the administrators appointed by him और हर, क्योंकि कई यूटीज में जो एक, एक, एक जो प्रशासक होते हैं, मेन होते हैं, जैसे लक्षद्वीप है, जैसे दादरा नगर हवेली है, तो इन यूटीज में क्या होता है कि एक एडमिनिस्ट्रेटर होता है, क्योंकि विधानसभा तो है नहीं, अब इन यूटीज को डायरेक्ट सेंटर कंट्रोल करता है, तो सेंट्रल कंट्रोल, कंट्रोल करता है अंडर President, President के नाम पे। He can declare any area as scheduled area and can administer it. वो किसी भी स्टेट का कोई एरिया को बोल सकते हैं कि हाँ साहब ये शेड्यूल्ड एरिया है, ये इसको हम अनुसूचित कर रहे हैं इस एरिया को कि यहाँ पे प्रोटेक्शन हमें, हमें लेके रखनी है, इस एरिया की डाइवर्सिटी, बायोडाइवर्सिटी, इकोसिस्टम, यहाँ के जितने ट्राइब्स हैं, यहाँ के जितने ट्राइबल एरियाज हैं, उनको हमें संभाल के रखना है। ये, ये काम कर सकते हैं, ये सारे इनके काम है। नेक्स्ट, ये अपॉइंट करते हैं प्राइम मिनिस्टर और उनके मिनिस्टर्स, ये अपॉइंट करते हैं पूरा council of minister, attorney general, CAG, CEC और बाकी election commissioner, chairman and members of public service commission, that includes the UPSC. Now governors, chairman and members of the finance commission, interstate council, administrators of UTs, सब काम करते हैं। Some high offices are appointed by president by a warrant under, एक वारंट होता है, hand and seal of the president.
ये देख रहे हो आप कि कुछ कुछ ऐसे ऑफिस होते हैं, अब राष्ट्रपति जी हर किसी को, हर किसी को शपथ नहीं दिलवा सकते। राष्ट्रपति राष्ट्रपति है, अब वो दिन में एक बार कहीं चले गए तो बहुत बड़ी बात है, तो अब वो जा जाके इन सबका अपॉइंटमेंट करवाएं नहीं, तो क्या होता है बहुत बार कई ऐसे हाई ऑफिसर्स में क्या होता है, एक लेटर आ जाता है कि, और लेटर पर लिखा होता है by hand and seal of the president, के राष्ट्रपति के, राष्ट्रपति के हाथों द्वारा, राष्ट्रपति के मोहर के द्वारा आपको अपॉइंट किया जा रहा है, बस बोल दिया गया। जैसे जजेस of supreme court and high court, governors of state etcetera, इनको बोल दिया गया। या other officers he can delegate that authority, ये दे सकते हैं अथॉरिटी किसी को कि पार्लियामेंट का काम है यार, किसी, किसी डिपार्टमेंट को दे दो, किसी मिनिस्ट्री को दे दो जो कर दे और मेरे नाम पे कर दे, ठीक है, क्या दिक्कत है, मैं सुबह सुबह क्यों उठूं ये काम करने के लिए। अब इनकी देखो legislative power, president is the integral part of parliament. अच्छा कैसे, जब पार्लियामेंट के मेंबर ही नहीं तो कैसे? तो पार्लियामेंट की कॉम्पोजिशन क्या होती है, लोकसभा, राज्यसभा, President. President एक इंटीग्रल पार्ट होता है पार्लियामेंट का। ही कैन समन और प्रोरोग द पार्लियामेंट. ये क्या हुआ मतलब, प्रोरोग माने कि, प्रोरोग मतलब होता है कि किसी को भी आ, सस्पेंड कर देना किसी हाउस को बिना बताए अगली बार कब मिलेंगे, तो ये होता है। समन माने बुलाना, आओ सबके सब आओ चलो बैठो। एंड डिसॉल्व द लोकसभा, भंग भी कर सकते हैं पूरी की पूरी, और भंग करके बोल देंगे अगले अगले करवाओ इलेक्शन, हम नहीं जानते, इसको कर दो। पर preside over by speaker of Lok Sabha, ये करते ही, भाई ये तो करता है, ये लोकसभा का स्पीकर ये होता है। And summon a joint sitting of both the houses of parliament, अगर कोई डेडलॉक हो जाए किसी बिल के ऊपर, दोनों हाउस अड़ जाए आपस में कि हम नहीं मानेंगे, या कोई ऐसा बड़ा भारी इशू हो जाए देश में, कोई आपदा आ जाए एकदम कल से ऐसा हो जाए कि देश से सारा का सारा आलू खत्म हो जाए, तो जॉइंट सिटिंग होगी, इतनी बड़ी बैठक होगी, इसमें लोग बैठेंगे और सारे के सारे 543 एमपीज इधर के और टू और 245 एमपीज वहां के, ये सारे के सारे आएंगे और बैठेंगे, फिर चर्चा करेंगे इस पर, ये बुला सकते हैं वो joint sitting. Now address the parliament at the commencement of the first session of after each general election and the first session of each year. हर साल का जो पहला सत्र होता है उसको ये संबोधित करते हैं राष्ट्रपति जी। देखो बैठे हैं अभी कर रहे हैं, ये उपराष्ट्रपति बैठे हुए हैं और ये स्पीकर ऑफ लोकसभा बैठे हुए हैं। नाउ ये भी करते हैं। दूसरा ही क्या करते हैं कि जब भी पहले इलेक्शन हो जाते हैं, हर पांच साल में जो इलेक्शन होते हैं, तो इलेक्शन के बाद जब पहली बार जब लोकसभा आती है, ये सारे 543 लोग जाके बैठते हैं, तब राष्ट्रपति जी संबोधन करते हैं उसका उस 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 दिन। फिर इसके बाद नेक्स्ट आता है, he can appoint any member of the Lok Sabha Rajya Sabha to preside over its proceedings, over its proceedings when the office of both the speaker chairperson and the deputy speaker chairperson fall vacant. जब स्पीकर ना हो या कोई डेप्यूटी स्पीकर ना हो या स्पीकर ऑफ राज्यसभा ना हो और वो डेप्यूटी भी ना हो, तब ये अपॉइंट करते हैं कोई लोकसभा से कोई भी मेंबर को, एक काम करो तुम बैठो जाके ऊपर, ये कि अब तुम बनो speaker. He can nominate 12 personalities to Rajya Sabha.
सचिन जी, रेखा जी, वो इनके नामांकन दे सकते हैं कि भाई मेरे नाम से आप जा सकते हो और आपने अपने अपने फील्ड में बड़ा अच्छा काम किया है, जैसे लिटरेचर हुआ, साइंस हुआ, आर्ट हुआ, सोशल सर्विस हुआ। इनके नामांकन पे बहुत विवाद हुआ था कि ये तो स्पोर्ट्स के खिलाड़ी हैं, इन्होंने ऐसा कौन सा काम किया इनमें से जो ये जा रहे हैं वहां पे। तो disqualifications of members of parliament in consultation with the election commission. कई बार जब एमपीज जो होते हैं, ये जब, ये जब, ये, ये जब कुछ ना कुछ ऐसा, आ, ऐसे कुछ बिहेव करते हैं जो कि सही नहीं है, तो इनको डिस्क्वालीफाई किया जाता है। फिर क्या होता है कि र-, भाई राष्ट्रपति जी इनके डिस्क्वालिफिकेशन के ऊपर चर्चा करते हैं, किससे? इलेक्शन कमीशन से, कि क्या सही, क्या, क्या इनको सही है इनको हटाना यहाँ से, सही बात है, हटा देंगे फिर उनको। प्रायर रिकमेंडेशन इनकी, इनकी चाहिए होती है, इनकी परमिशन चाहिए होती है, कहाँ कहाँ पे, कुछ सर्टेन टाइप्स ऑफ बिल्स को लाने के लिए, जैसे कौन से कौन से, a bill involving expenditure from the CFI, CFI याद है ना, हमारा हमारा राजकोष। Now alteration of boundaries of state याद है, union territories chapter, creation of a new state, अगर, अगर नया स्टेट बनाना हो या मनी बिल लाना हो, तो मनी बिल लाने के लिए भी इनकी पहले से रजा, इनकी पहले रजामंदी चाहिए, इनकी मंजूरी चाहिए। जब ये कोई अध्यादेश पारित करते हैं तो भी ये लेजिस्लेटिव काम कर रहे हैं। When parliament is not in session, जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं है, लोकसभा है ही नहीं, लोकसभा अभी आएगी, अब, अब लोकसभा खत्म हो गई, अभी अभी मानसून की, अब आएगी विंटर सेशन में, तो इस दौरान क्या हो सकता है, इस दौरान अगर कोई ऐसी इमरजेंसी आ जाए, कोई बहुत अर्जेंट सिचुएशन आ जाए, तो ऐसे में कोई कानून लाना हो तो ऐसे में राष्ट्रपति के पास पावर है कि वो अध्यादेश पारित कर देते हैं अपने नाम पे। उस अध्यादेश को हालांकि रा-, वही लोकसभा राज्यसभा से पास होना पड़ेगा बाद में, पर अभी के लिए काम हो जाएगा। Now must be approved by the parliament within 6 weeks from its reassembly. जब पार्लियामेंट मिलेगा अगली बार तो 1.5 महीने के अंदर, 6 हफ्ते के अंदर उसको पास करो। Can also withdraw an ordinance at any time. अब दे सकते हैं ऑर्डिनेंस तो ले भी सकते हैं वापस, वही कर रहे हैं ये। Make regulations for the peace, progress and good government of Andaman Nicobar Islands, Dadra Nagar Haveli, Lakshadweep, Daman and Diu and Ladakh. In areas के लिए, इनकी शांति के लिए, इनकी बहाली के लिए, इनकी खुशहाली के लिए यहाँ पे ये एक अपने रेगुलेशन दे सकते हैं। He lays the reports of Finance Commission, UPSC, CAG etcetera before the parliament. ये देते हैं। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की रिपोर्ट नहीं देते हैं ये। Now when a bill is sent to the president after it has been passed by the parliament, जब कोई राष्ट्रपति के पास कोई बिल जाता है जो पार्लियामेंट से पास हो चुका है, when a bill passed by a state legislature is reserved by the governor for consideration of the president. ये सब इनकी पावर है, ये सारी की सारी, मतलब ये इनके लेजिस्लेटिव एक्शंस हैं, इनके ये काम है कि इनको करने ही करने हैं कि जब पार्लियामेंट ने पास कर दिया तो राष्ट्रपति की मंजूरी लगानी है उस पर, वो भी एक एक्ट पढ़ते हैं पहले उसको पूरा, तब जाके उसको एक्ट बनने देते हैं। फिर जब कोई स्टेट लेजिस्लेचर, कोई विधानसभा ने अपने यहाँ से बिल पास कर दिया और गवर्नर ने कहा कि नहीं नहीं काम करता हूँ, इस बिल को भेज दूंगा मैं सें-, मैं सेंटर के पास, राष्ट्रपति के पास, फिर राष्ट्रपति उस बिल को पढ़ेंगे, फिर उस पर हाँ या ना कुछ भी अपनी बताएंगे, जो भी करेंगे। Now हम देखते हैं इनकी फाइनेंशियल पावर। प्रायर रिकमेंडेशन चाहिए फॉर मनी बिल। जब कोई फाइनेंस मिनिस्ट्री खासकर ऐसा कोई मनी बिल लेके आती है, कोई और मिनिस्ट्री अगर कोई बिल लेके आती है और उसको मनी बिल का अमली जामा पहनाती है, तो इसका मतलब है कि वो राष्ट्रपति से मंजूरी लेके आई है पहले से ही। Now prior recommendation for demand for a grant, जब कहीं कोई ग्रांट चाहिए भाई देनी होती है किसी स्टेट को, किसी भाई यूनिवर्सिटी को, किसी बाहर किसी देश को, अगर कोई ग्रांट देना है, कुछ पैसा देना है, चंदा देना है, तब उसके लिए राष्ट्रपति की पहले से भाई रिकमेंडेशन होनी चाहिए। Annual financial statement, that is हमारा जो बजट आता है जो फरवरी में, it is laid before the parliament, तो <coughs> इसका भी ये <coughs> इसका भी यही पहले अपना अपना देते हैं recommendation. Now constitutes finance commission after every five years, यही फाइनेंस कमीशन जो बाद में बताता है सेंटर और स्टेट में कितना पैसा बांटोगे। Now make advances out of the contingency fund of India, अगर मजबूरी का समय है क्या करें, क्या ही कर सकते हैं, उस समय जरूरत है पैसे की, और जो कंटिजेंसी फंड है वो हमारी इमरजेंसी के लिए ही होता है कि कोई बहुत इंपॉर्टेंट काम आ गया उस दिन का, उस दिन ये पैसा कम आता है। तो ये ministry of finance, finance secretary के पास होती है, ये वाला सीएफआई, याद है ना कि हमारा जो कंटिजेंसी फंड होता है ये फाइनेंस सेक्रेटरी होल्ड करता है इसकी चाबी। अब फाइनेंस सेक्रेटरी के पास इसकी चाबी है, तुरंत राष्ट्रपति का फोन आ गया कि मुझे सुबह तक सौ करोड़ भेजने हैं इस जगह पे, भेज देंगे सर, ठीक है आपने कहा है, तो इसको बाद में अप्रूव करना पड़ेगा पार्लियामेंट से, पर ठीक है वो हो जाएगा, पर ये कर सकते हैं, ये बात है। नाउ जुडिशियल पावर्स, राष्ट्रपति ही अपॉइंट करते हैं सीजेआई एंड बाकी जजेस of supreme court and high court, अभी इनका जब अपॉइंटमेंट हुआ था। Now seek advice from the from the Supreme Court on any question of law और फैक्ट। अगर राष्ट्रपति के पास कोई मैटर आया हुआ है और राष्ट्रपति जी कुछ चीज सोच रहे हैं, उन्हें समझ नहीं आ रही है, वो चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट की इस पर क्या ओपिनियन हो सकती है, तो वो सुप्रीम कोर्ट से पूछ सकते हैं कि मेरे ऑफिस को दिक्कत आ रही है समझने में, क्या किया जाए, तो सुप्रीम कोर्ट उस पर कोई एडवाइस देगा, पर वो एडवाइस बाइंडिंग नहीं है, क्योंकि आपकी, आपका ही डाउट है, हमने डाउट खाली सॉल्व किया है, आप जानो, अगर अच्छा लगे तो मानो, नहीं लगे तो मत मानो। नाउ राष्ट्रपति can grant pardon, reprieve, respite and remission of punishment और सस्पेंड, रेमिट और कम्यूट सारे सेंटेंसेस और कम्यूट सेंटेंसेस, सेंटेंसेस, ये अलग अलग चीजें हैं, ये लॉ के शब्द हैं, अभी सारे एक एक करके देखेंगे इनको। तो राष्ट्रपति जी माफी दे सकते हैं, राष्ट्रपति जी सेंटेंस कम कर सकते हैं, सेंटेंस में थोड़ी सी रियायत दे सकते हैं पनिशमेंट में, और उस सेंटेंस को रेमिट कर सकते हैं, या जो सेंटेंस मिला हुआ है उसको सस्पेंड कर दिया, रेमिट कर दिया, कम्यूट कर दिया, जो भी करवा सकते हैं। ये सब काम राष्ट्रपति जी कर सकते हैं। कैसे कैसे करते हैं अभी आगे देखेंगे उनको। डिप्लोमेटिक पावर जो इनकी होती है, मतलब जितनी आप वर्ल्ड में देखते हो, जब इंडिया बाहर जाके काम करता है और इंडिया के फॉरेन मिनिस्ट्री या हमारे आपके फ्यूचर आपके जैसे डिप्लोमेट्स जो होते हैं, जो बाहर जाके जब डील करके आते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो अपने पार्ल वो अपने President के नाम पे डील करते हैं, डील साइन होती है उनके नाम पे। तो इंटरनेशनल ट्रीटीज जो होती हैं, अग्रीमेंट जो होते हैं, they are negotiated and concluded on behalf of the President.
On behalf of the president subject to the approval of the parliament. कि भाई पार्लियामेंट भले ही वो पास करेगा, रेटिफाई करेगा उसको बाद में, पर वो जो डील साइन हो रही है that is signed on behalf of the president. आप गए यूएई, आपने वहां जाकर डील कर ली कि साहब हमें आपसे चाहिए ग्यारह मैट्रिक टन कच्चा तेल, तो आपने ये डील किसके नाम पे साइन करी है? राष्ट्रपति के नाम पे। भले ही पार्लियामेंट के पास सैंक्शन है उस चीज़ का कि पार्लियामेंट खर्चा करेगा उस पैसे का, पार्लियामेंट ने पहले मंजूरी दे रखी है, लेकिन signature on behalf of the president, in the name of the president, he represents India in international forums and affairs. सही बात है, मुखिया है देश के। Now he sends and receives diplomats like ambassadors आपके जैसे, एंड हाई कमिश्नर्स। पता है ना एम्बेसडर हाई कमिश्नर में फर्क क्या होता है? नहीं होता तो बताना, मैं बताऊंगा, ठीक है, नहीं पता है तो कोई बात नहीं। मिलिट्री पावर्स, इनके पास ही मिलिट्री पावर्स है। He is the supreme commander of the defence forces of India. ये डिफेंस सी आएगा यहाँ पे, ठीक है। Defence and defence are different. ये एक होता है डिफेंस और एक होता है ये, ये मतलब पता है, ये वाला मतलब, ठीक है, दोनों में फर्क है। He appoints the chiefs of of the army, the navy and the air force. ये जो वर्दी पहने हैं जनाब, ये कौन सी फोर्स के हैं और ये कौन है जिनका अपॉइंटमेंट हुआ है। Now he can declare war और conclude peace subject to the approval of the parliament. कि इनके नाम पे जंग छेड़ी जा सकती है कि हाँ साहब देश के राष्ट्रपति ने ऐलान दे दिया है कि जाओ उस देश को तबाह कर दो जाके, कर देगी हमारी आर्मी तबाह, पर पार्लियामेंट का अप्रूवल होना चाहिए, पार्लियामेंट ऐसे नहीं करने देगी, तो ठीक है, पर राष्ट्रपति ही उस साइन, उसको उस पर साइन करेंगे कि हाँ ये जंग शुरू हो चुकी है, और राष्ट्रपति ही उस जंग की समाप्ति के समय पे साइन करेंगे कि हाँ ये जंग, मैं राष्ट्रपति हूँ देश का, मैं बता रहा हूँ कि जंग खत्म हो चुकी है, अब डन, अब ठीक है, अब ओके है। अब इसके बाद इनकी पावर है इमरजेंसी में। इमरजेंसी में इन भाई साहब ने आपको कुछ पढ़ाया था पिछली क्लास में कल ही, तो वो क्लास देख लेना, उसमें आप, उसमें आपको समझ में आ जाएगा। नाउ हमें पता है कि देश में तीन तरह की इमरजेंसी होती है, ठीक है। ये इमरजेंसी के ग्राउंड क्या होते हैं? तीन ग्राउंड होते हैं। अब इसके दो ग्राउंड होते हैं और इसके दो ग्राउंड होते हैं, पता है ना, याद है, ये वही ग्राउंड्स हैं और इन ग्राउंड पे लगता है राष्ट्रपति का शासन, राष्ट्रपति की, राष्ट्रपति के पास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स आती है, राष्ट्रपति के नाम पे सेंटर यूनियन तगड़ा हो जाता है, सरकार चलाता है। नाउ ये डिस्कस किया गया है in the previous chapter of emergency provision. ये भाई साहब ने आपको जो पढ़ाया है उनकी बात सुन लेना, आपको समझ में आ जाएगा। पढ़ाया बड़ा अच्छा होगा जरूर, ठीक है, कोई डाउट हो तो जरूर पूछना और इन्हीं से पूछना। तो veto power of the president, राष्ट्रपति की वीटो पावर, ये इंपॉर्टेंट है। वीटो पावर क्या होती है? वीटो माने कोई और लोग कुछ काम कर रहे हैं पर मैं गया एक दिन बीच में और मैंने जाके बोल दिया नो, और मना हो गया वो काम, तो उसको बोलते हैं वीटो है, मेरा वीटो है। तीन चार लोग कुछ काम कर रहे थे, मैं गया, मैंने जाके सबके ऊपर नो बोल के आ गया मैं सबका। तो जब पार्लियामेंट कोई बिल पास कर दे, it only becomes an act after receiving assent of the president of of the President. Okay, तो भाई पार्लियामेंट ने अगर बिल पास किया है, वो विधेयक अभी पास ही हुआ है बस, अभी जब तक राष्ट्रपति का उस पर मोहर नहीं लगेगी, राष्ट्रपति का सिग्नेचर नहीं होगा, तब तक वो राष्ट्रपति की मंजूरी नहीं मिली है, तब तक राष्ट्रपति का असेंट नहीं मिला है, और तब तक वो बिल बिल ही है, वो एक्ट नहीं बना है, तब तक वो अधिनियम नहीं बना है, अभी वो विधेयक ही है बस खाली। जब ऑर्डिनरी बिल की बात होती है, आम विधेयक की बात होती है, तो President के पास तीन ऑल्टरनेटिव होते हैं। क्या क्या है? He may give assent to the bill, हाँ बोल दें। He may withhold his assent to the bill, the bill then ends. अगर हाँ नहीं बोला और कुछ नहीं बोला, बस अपनी असेंट लेके बैठे हुए हैं, अपनी मंजूरी नहीं दे रहे, कुछ नहीं बोलेंगे, तो यानी वो बिल खत्म हो गया, लैप्स हो गया। He may return a bill for reconsideration of the house if not money bill. Money bill होगा तो वो रिटर्न नहीं कर सकते, ठीक है, नहीं करेंगे। अगर कोई और बिल है, उन्हें लग रहा है इस बिल में थोड़ी सी त्रुटि है, थोड़ी गलती है, तो वो उस बिल को भेज देंगे सरकार, वो भाई वापस पार्लियामेंट के पास कि दोबारा पढ़ो जरा क्या लिख के लाए हो, ये इसको सही से लिखो, तब जाके, तब जाके साइन करूंगा। If the bill is passed by both the houses again with और विदाउट अमेंडमेंट्स, बिल दोबारा अगर लौटने के बाद एक बार हाउस में आ गया वापस और फिर दोबारा पास हो गया, भले अमेंडमेंट उसमें हुए नहीं हुए, and President and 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 फिर एंड फिर President को दे दिया गया, then the President must give his assent to the bill. फिर तो इन्हें देना पड़ेगा, फिर इनके पास ऑप्शन नहीं है। अब तो इन्हें हाँ बोलनी पड़ेगी क्योंकि साहब बिल दो बार हाउस से आ चुका है और वो लोग वो हैं जो जनता की सुन के आए हैं, तो उन्हें तो उन्हें काम आता है। आप तो राष्ट्रपति जी हो, आप तो बैठे हो राष्ट्रपति भवन में, तो अब आप हाँ बोलो खाली। अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? To prevent hasty and ill considered legislation by the parliament. कभी पार्लियामेंट जल्दबाजी में कुछ कर देता है तो राष्ट्रपति जी उस पर एक चेक लगा देते हैं कि अरे थोड़ा रुक जाओ, सुन लो पूरी बात, इतनी जल्दी मत करो, इतनी गलती मत करो, दोबारा सही से लिख के लाओ। To prevent a legislation which may be unconstitutional, या तो कुछ गलती हो, राष्ट्रपति कहें पकड़े जाओगे, सुप्रीम कोर्ट बैठी है वहां, अभी धर लेगी तुमको, नहीं नहीं करो ऐसे बिल को साइन, ऐसे बिल को मत बनाओ। अब वीटो पावर कैसी कैसी होती है? वीटो पावर होती है absolute, qualified, suspensive, pocket veto. क्या क्या है सर ये? तो एब्सोल्यूट वीटो होती है withholding of assent to the bill pass by the legislature, कि असेंट नहीं दे रहे, अपनी हम अपनी हाँ नहीं देंगे, बताओ क्या करोगे। दूसरी क्वालिफाइड वीटो, कि इस वीटो के ऊपर ओवरराइड कर सकता है legislature with a higher majority, ये नहीं होती हमारे यहाँ। Suspensive veto which can be overridden by the legislature with an ordinary majority, ये होती है हमारे यहाँ। Taking no action on the bill pass by legislature, ये तो पॉकेट वीटो है। पॉकेट माने जेब में रख के बैठ गए, अब जेब में रख लिया, अंदर भर के रख लिया और बंद कर ली पॉकेट, आगे कुछ बता ही नहीं रहे, कब तक नहीं बताएंगे, जब तक मन करेगा तब तक नहीं बता रहे। तो हमारे यहाँ ये चलता है। सस्पेंसिव वीटो में क्या है कि यहाँ पे ये है कि इनके वीटो के ऊपर ओवरराइड कर सकती है legislature with an ordinary majority. अब बोल दिया यार सर हम 500 लोग हैं यार, हमने साइन किया है, मालिक मान जाओ, करने दो, कर, हम कुछ सोच के आए हैं आपके पास, ये हो सकती है हमारे यहाँ। अब President of India is vested with three vetoes, that is absolute, suspensive and pocket veto. आसान बात है, ठीक बात है, इजी है। इसको एक एक करके खोलते हैं, क्या है ये। एब्सोल्यूट वीटो का मतलब होता है to withhold his assent to a bill pass by the parliament.
नहीं दे रहे मंजूरी, खड़े हो गए हाथ पकड़ के, पीछे हाथ करके, ये नहीं बताएंगे। अब बिल, इसका मतलब है बिल वहीं का वहीं खत्म हो गया, bill then ends and does not become an act. अब वो बिल बिल ही था, उसका जीवन उतना ही था, वो मर गया वो bill. Now veto is exercised in the following two cases. कैसे कैसे? With respect to private member bill, मतलब not, not initiated by a minister, not initiated, initiated by, by a minister. ये मिनिस्टर अगर कोई बिल पेश कर, पेश करते तो उसको हम बोलते हैं गवर्नमेंट बिल। कि अब जैसे कोई सरकार में कोई मंत्री है, वो अगर एक बिल लेके आया तो उस बिल को अगर वो, अगर कोई मंत्री लेके आया है, इसका मतलब वो सरकारी बिल है, वो गवर्नमेंट बिल है। पर अगर कोई प्राइवेट मेंबर लेके आया है, मान लो कोई महुआ मोइत्रा जी हैं, तो अगर वो कोई बिल लेके आई हैं, वो मंत्री तो है नहीं, वो सरकार का पार्ट नहीं है, तो उनका एक प्राइवेट मेंबर बिल है, ठीक है, वो लेके आ गई। या मेनका गांधी मैम, तो अगर मेनका गांधी मैम ने अगर एक बिल पेश कर दिया कि पशु क्रूरता अधिनियम में बदलाव लाओ, अब ये एक प्राइवेट मेंबर का बिल है जो सरकार का पार्ट नहीं है, पर जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट तो है। अब ऐसा बिल पास हुआ और फिर राष्ट्रपति के पास गया, राष्ट्रपति ने उसको जेब में रख लिया अपने, नहीं बता रहे आगे, और नहीं दे रहे मंजूरी, म-, मना कर दी, नहीं देंगे मंजूरी, अब वो बिल खत्म हो जाएगा वहीं के वहीं। Now with respect to the government bills, when the cabinet resigns and the new cabinet advises the president not to give his assent to such bills. एक केस तब भी है कि मान लो मंत्री ने एक बिल, एक बिल पेश किया, अब वो बिल पास हुआ, वो बिल चला गया राष्ट्रपति के पास, अब वो मंत्रिमंडल पीछे से गायब हो गया है, फिर नई सरकार आ चुकी है, नया मंत्रिमंडल आ चुका है, तो म-, नया मंत्रिमंडल आने के बाद उन्होंने बोला कि नहीं नहीं वो पुरानी सरकार थी, उस केस में उन्होंने जो आपको वो बिल दिया था उस पर मत आओ, उस पर हाँ मत कहना, नहीं देंगे, हाँ क्या करेंगे, राष्ट्रपति जी वही करेंगे जो पीएम कहेगा उनका। तो चौवन में यही हुआ था, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने अपनी असेंट विदहोल्ड कर ली थी to the PEPSU appropriation bill. PEPSU क्या है ये? पेप्सी का भाई नहीं है ये, पेप्सू माने Patiala and eastern Punjab states union, जो आज पंजाब है जैसा। तो यहां, यहां एक अप्रोप्रिएशन बिल लाना था और सरकार ने पास करा लिया था, राष्ट्रपति जी ने बोला नहीं देना मंजूरी, नहीं दूंगा। एक इक्यानवे में एक बार President वेंकट रमन जी ने भी ये किया था कि उन्होंने अपनी हाँ नहीं दी थी to salary allowance and pension of members of parliament amendment bill, नहीं दी, हाँ नहीं देंगे, जबरदस्ती नहीं देंगे। 91 सरकार टूटी हुई है, सरकार एकदम जाने, एकदम हमारा एलपीजी रिफॉर्म का समय आ रहा है, इकोनॉमी धराशायी होने वाली है, और यहाँ बिल आ रहा था सैलरी के ऊपर, तो ये हुआ। फिर इसके बाद सस्पेंसिव वीटो, सस्पेंसिव माने सस्पेंड कर देते हैं, मतलब सस्पेंस बना देते हैं। President exercises this veto when he returns a bill for reconsideration of the parliament, कि दे दिया वापस, उनको पकड़ा दिया कि थोड़ी देर के लिए उन्होंने उस बिल को हाउस को वापस दे दिया कि दोबारा सोचो इस पर। If same bill is passed again by the parliament with और विदाउट अमेंडमेंट्स, अगर बिल दोबारा पास हो गया हाउस से, एक बार लौटने के बाद जब हाउस के पास आ गया दोबारा, और यहां पे आने के बाद अगर वो बिल पास हो गया और फिर गया राष्ट्रपति के पास, then it is obligatory for the president to give assent to the bill.
फिर तो ऑब्लिगेटरी है, फिर अब राष्ट्रपति का ऑप्शन नहीं है, अब वो कुछ नहीं कर सकते, अब वो उन्हें हाँ देनी पड़ेगी। ये वाला वीटो काम नहीं करता है अगर President के पास कोई मनी बिल पहुंचाए तो, फिर मनी बिल नहीं लौटा पाते हैं वो, मनी बिल को वो नहीं कह सकते हैं, क्योंकि बात क्या है, मनी बिल को इनिशिएट करवाना ही President की तरफ से होता है। अब President ने मनी बिल पास करवा, ये बोला कि अपने पार्लियामेंट से पास करवा लो मनी बिल, और पार्लियामेंट में गया, मनी बिल पास हो गया, आ गया, इनके पास आ गया, उन्होंने कहा मैं नहीं कर रहा, ऐसे थोड़ी होगा, आप ही ने तो कहा करवाने को, आप, आप ही मना कर रहे हो खुद ही से, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो। तो इसके लिए क्या होता है कि मनी बिल के केस में वो अपनी सहमति देते ही हैं, क्योंकि उन्हीं की वजह से ही आया है वो। अब pocket veto, in this case the President neither ratifies nor rejects nor returns, कुछ भी नहीं कर रहे वो, but simply keeps the bill pending for an indefinite period, बैठे ही हुए हैं। अब ये क्या, ये कौन सा तरीका है भाई, ये क्या हो रहा है? अब 1986 में जब President ज्ञानी जैल सिंह जी थे तो इन्होंने पॉकेट वीटो एक्सरसाइज किया था। कैसे किया था? Indian post office amendment bill ला रहा था और सरकार लेके आई 1986 में। फिर राजीव गांधी सरकार थी, इन्होंने बिल बोला कि साहब ये बिल है हमारा, पास कर दो इसे। जैल सिंह ने बोला हम्म, कुछ नहीं बोला, कुछ भी नहीं बोले, लेके बैठ गए। अब जब वो लेके बैठ गए तो बैठे ही रह गए, वो बिल अब पड़ा ही है, जाने कब तक पड़ा हुआ है। फिर US President has to return the bill for reconsideration in 10 days. ये नहीं है हमारे यहाँ, ये पॉइंट यूएस में चलता है। वहाँ पे राष्ट्रपति के पास अगर बिल आ गया, 10 दिन के अंदर उनकी कैबिनेट उनको बता देगी साहब इस पे हाँ बोलो या ना बोलो, हम नहीं जानते, पर जल्दी 10 दिन में दे दो यार इनको बता के। If it is said pocket of Indian President is bigger than that of US President, क्या करें, है ही है, हमारी जेबें बहुत बड़ी हैं। तो राष्ट्रपति को तो वहाँ, या राष्ट्रपति को तो 10 दिन में लौटाना है बिल वापस, चाहे वो हाँ या ना कुछ भी बोलना है। हमारे यहाँ पॉकेट वीटो है। अब ये चीज़ पॉकेट वीटो जो है संविधान में कहीं मेंशन ही नहीं है, तो ये लेकिन आई कैसे, पॉकेट वीटो नाम कैसे पड़ा? It is, it came to existence because no time limit is set for the President to approve it. Time limit नहीं है ना, टाइम लिमिट होती तो कोई पॉकेट वीटो नहीं होता वो। अब राष्ट्रपति has no veto in case of constitutional amendment bill. अगर, अगर संवैधानिक अमेंडमेंट बिल लाया गया है, संविधान में संशोधन लाना है, और उसमें अगर राष्ट्रपति जी पॉकेट वीटो लेके बैठ गए तो पीएम कहेंगे सर अनकॉन्स्टिट्यूशनल, आप नहीं दे सकते हो, आप नहीं रोक सकते हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल, क्योंकि हमने उसको हाउस से पारित किया है और ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट ने यही किया था। It mandatory, it made it mandatory for the President to give his assent to the bill. के ट्वेंटी फोर सी ए 1971 इन्होंने बोला था कि भाई राष्ट्रपति को देनी ही देनी है मंजूरी, हम नहीं जानते, अगर अमेंडमेंट बिल है, संविधान में संशोधन करना है तो राष्ट्रपति की हाँ है, बस, चाहे वो माने या ना माने, उनकी हाँ है। Presidential veto over state legislature, ये भी देखो। अब स्टेट के याद है जब हमने सेंटर स्टेट रिलेशन पढ़े थे तो स्टेट के कानून, अगर स्टेट के अधिनियम कुछ हैं तो वो अधिनियम, कुछ कुछ अधिनियम तब बनते हैं जब राष्ट्रपति मंजूरी मिल जाए।
तो राष्ट्रपति क्या करते हैं, जब स्टेट बिल उनके पास आता है गवर्नर के द्वारा, गवर्नर कहते हैं कि ऐसा है मैं इस बिल को भेज रहा हूँ राष्ट्रपति जी के पास, राष्ट्रपति जी इस पर बताएंगे। तो राष्ट्रपति जी के पास तीन ऑल्टरनेटिव हैं, या तो वो बिल को असेंट दे दें, हाँ साहब ठीक है डन, या वो बिल को विदहोल्ड कर लें अपनी असेंट कि हम नहीं दे रहे, बिल मारा गया, वो विधेयक गया, काम से गया, अब नहीं, अब नहीं बच पाएगा। He may return the bill for reconsideration of the house और houses of the state legislature. ये वापस भेज देंगे, दोबारा सोचो इस पर, मैं इस पर साइन नहीं करूंगा, ऐसे पे अच्छे से बना के लाओ। When a bill is return, जब बिल भेजा जाएगा, house has to reconsider it within six months. छह महीने का समय है, छह महीने में उस पर रिकंसिडरेशन करो। अगर बिल वापस पास हो गया हाउस में आने के बाद दोबारा, विद और विदाउट अमेंडमेंट्स, चाहे हो या ना हो amendment, and presented to president for his assent, फिर दिया राष्ट्रपति के पास, तब भी राष्ट्रपति is not bound by, is not bound to give his assent to the bill. नहीं देना और नहीं देंगे, मन है, मन है, तुम छोटे भाई हो, तुम कुचले जाओगे, तुम दबाए ही जाओगे, तुम छोटे हो, क्या कर रहे हो, तुम्हारी, तुम्हारी मजबूरी है तुम्हारी। नाउ कॉन्स्टिट्यूशन ने has not prescribed any time limit to take decisions, time limit है ही नहीं, यानी this is exercise of pocket veto. क्या करें regarding a bill reserved by the governor for his consideration. अब गवर्नर साहब की भी इसमें चालाकी है कि भाई जब स्टेट का बिल था और स्टेट का मैटर था, तुमने जाके राष्ट्रपति को क्यों दे दिया, और राष्ट्रपति को दे भी दिया तो अब वो राष्ट्रपति जी उसको लेके बैठ गए हैं, वो तो कुछ बता ही नहीं रहे उस पर आगे भी, और बताया तो उन्होंने कहा कि इसमें अमेंडमेंट करो, हम हमने अमेंडमेंट किया भी तो भी हमने लौटाया, तब भी राष्ट्रपति जी कह रहे हैं कि अभी नहीं बता रहा मैं, लो हम गए, स्टेट का तो काम ही खत्म हो गया, ये प्रॉब्लम हो रही है। नेक्स्ट कम्स कि एक टेबल बना ली हमने ये याद करने के लिए कि क्या क्या हो सकता है। विद रिगार्ड जब वीटो पावर इसकी राष्ट्रपति की जब हमको पढ़नी होगी तो हम कैसे करेंगे, ऑर्डिनरी बिल के लिए पढ़ लेंगे, मनी बिल के लिए पढ़ लेंगे, चाहे सेंटर पे हो चाहे स्टेट पे हो। अब दोनों सेम है, अगर सेंटर का कानून है तो it can be ratified, it can be rejected, it can be return. Same here, अगर ऑर्डिनरी बिल है तो स्टेट का कानून can be ratified, can be rejected, can be return. ठीक है, अब मनी बिल पे आ जाओ। अगर मनी बिल सेंटर का है तो या तो हाँ बोल सकते हैं या ना बोल सकते हैं, बट रिटर्न नहीं कर सकते हैं। पर ऐसा कभी नहीं हो सकता है क्योंकि मनी बिल भेजते ही राष्ट्रपति हैं। राष्ट्रपति कहते हैं मेरी रिकमेंडेशन है भाई कि मनी बिल बनाओ, एक मनी बिल पास कराओ, और वो उनके पास आया, वो बोलते मैं नहीं कर रहा साइन। तो ये कौन सा, ये कौन सा प्रैंक हो रहा है आपके साथ, प्रैंक हो गया इनके साथ। तो स्टेट लेजिस्लेशन में क्या होगा, can be ratified, can be rejected, but can not be return. बस नहीं दे रहे, नहीं दे रहे। अब इसके बाद नेक्स्ट में आएगा जब with regard to constitutional amendment bill, संविधान संशोधन, अब can only be ratified, that is can not be rejected, can not be return. अब स्टेट लेजिस्लेशन का संविधान संशोधन में कोई कानून, कोई, कोई उनका पॉइंट है, amendment bill can not be introduce in the state legislature, हो ही नहीं सकता। यूएस में, यूएस में can states, can states propose amendment, ये बताना मुझे आंसर। ये शायद मैंने आपको बताया है, प्रपोज अमेंडमेंट्स, ये क्वेश्चन है।
ठीक है, फॉर यू। नाउ आगे चलेंगे इसमें तो आएगा ordinance making power of the President, वही अध्यादेश पारित करना। अब 123 ने यही पावर दे रखी है to it empowers the President to promulgate ordinances during the recess of Parliament. जब पार्लियामेंट की छुट्टी हो रखी हो, पार्लियामेंट के दो सेशंस के बीच में गैप हो, मानसून सेशन के बाद आएगा विंटर सेशन, विंटर के बाद आएगा बजट सेशन, उसके बाद आएगा जनरल इलेक्शन, तो इन जब सेशंस के बीच में जो गैप है जहां लोकसभा नहीं बैठ पाती है और राज्यसभा की अगर छुट्टी चल रही हो तो क्या होगा, ऐसे केस में पार्लियामेंट का सेशन नहीं है, अब कोई काम कराना है, कोई बहुत बड़ा काम आ गया है, तो उसके लिए राष्ट्रपति जी अध्यादेश पारित कर सकते हैं पीएम के कहने पे। नाउ उस अध्यादेश के पास same force and same effect है as an act of Parliament and उसका नेचर है टेम्पररी लॉ की तरह। बस इसके लिए क्या ऑब्जेक्टिव है, क्यों लाना पड़ा ये? It has been vested in him to deal with unforeseen और अर्जेंट मैटर्स, कि भाई अगर कोई अनफोर्सीन मैटर है, कभी सोचा नहीं था, या अर्जेंट मैटर है, आज ही आज हो गया, अब क्या करें, तो राष्ट्रपति जी का अध्यादेश पारित करवा लो। अब इस तभी काम आता है ये। The exercises of this power are subjected to the following four limitations. क्या लिमिटेशन है? लिमिटेशन ये है, he can promulgate on an ordinance only when both the house of the parliament are not in session or when either of the two houses of parliament is not in session. तभी हो सकता है जब पार्लियामेंट सेशन में ना हो, कुल मिला के। And power of President to legislate by ordinance is not parallel power of legislation. यानी ये पैरेलल नहीं है, ये तब है जब किसी एक की पावर नहीं चल पा रही हो। पैरेलल माने दोनों चलेंगी साथ में, पर ये तब हो पा रही है जब एक नहीं है, तभी तभी इनका ऑर्डिनेंस ऑर्डिनेंस चल रहा है और तब तक चलेगा जब तक ये नहीं आ जाता। जब फिर आ जाएगा तो चलने लग जाएगा अपने आप, फिर ये फिर ये ऑर्डिनेंस चाहे तो चले चाहे रुक जाए, इसका मान ये पार्लियामेंट के ऊपर डिपेंड करेगा, ऐसे होगा। नाउ आगे चलो इसमें कि he can make an ordinance only when he satisfied that circumstance exist, कि ऐसी सिचुएशन है that render him necessary for him to take immediate action. ये थर्टी एट सी ए ने ला, ये लाके दिया था कि President का सेटिस्फैक्शन फाइनल है and it is outside beyond, it is beyond judicial review. Forty fourth amendment आया, थर्टी एथ लाई थी मैडम, फोर्टी फोर्थ लाए थे मोरारजी देसाई जी। इन्होंने बोला नहीं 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 नहीं, इसको जुडिशियल रिव्यू के बाहर नहीं है, ये ये जुडिशियल रिव्यू के बाहर नहीं रहेगा, जुडिशियल रिव्यू में रहेगा। Now Cooper case, Cooper v Union of India, Cooper v U I, ऐसे लिख रहा हूं मैं, ठीक है, Cooper versus Union of India. इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि President satisfaction can be question in a court on the ground of mala fide, कि अगर कोई राष्ट्रपति का अगर संतुष्टि हुई है और उनको लग रहा है संतुष्टि कि वो संतुष्ट है कि हाँ ऑर्डिनेंस ला दो, पर उनकी संतुष्टि के पीछे कोई कोई ऐसा कुछ रीजन है जो कि पूरा अच्छा नहीं है, पाक नहीं है, साफ नहीं है, तो मतलब उसके उसको, उसको हम क्वेश्चन करेंगे, उसको हम चर्चा में लाएंगे। Now ordinance making power is coextensive with the law making powers of the parliament, except जब ड्यूरेशन नहीं है। साफ बात है, जो इनकी ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर है और जो इनकी लॉ मेकिंग पावर है, तो ये दोनों के दोनों को एक्सटेंसिव नहीं है। ये नहीं है, ये तब तब है जब तक भाई जब तक ड्यूरेशन दोनों की चल रही है। ऑर्डिनेंस के पास ड्यूरेशन है चलने की, जब ऑर्डिनेंस के पास ड्यूरेशन नहीं होगी चलने की तो वो नहीं चल सकता है। Now an ordinance can be issued only on those subjects on which the parliament can make laws. मतलब स्टेट लिस्ट वाले लॉज पे काम नहीं करेगा ये ऑर्डिनेंस, कर सकता है एक्सेप्शनल सर्कमस्टांस में। Now an ordinance is subject to the same constitutional limitations as an act of parliament, जैसे कि फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट नहीं जा सकता कोई भी, it can not take away any of the fundamental rights, नहीं हो सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है फंडामेंटल राइट्स हमारे। Now ordinance must be laid before both the house of parliament when it reassembles. जब पार्लियामेंट आ जाएगा सेशन में, फिर ऑर्डिनेंस को उठा के लाया जाएगा, हाँ भाई क्या किया तुमने दो महीने छुट्टी में, लाओ देखें, तो इनके ऑर्डिनेंस को पढ़ा जाएगा, फिर बोला जाएगा अच्छा हम्म ठीक है। अगर पार्लियामेंट इस पर एक्शन नहीं ले तो ऑर्डिनेंस एक्सपायर हो जाएगा automatic six weeks from the reassembly of parliament. Parliament आया, सेशन में आया एक तारीख से, अब तीस प्लस चौदह दिन और मान लो छह हफ्ते हैं, तो छह हफ्ते तक अगर पार्लियामेंट ने उस पर कोई रेटिफिकेशन नहीं किया तो छह हफ्ते बाद वो ऑर्डिनेंस अपने आप मर जाएगा। नाउ अगर वो पार्लियामेंट उस पर हाँ कह दे तो ठीक है, और अगर ना कह दे तो मर गया वो। Both the houses of the parliament pass resolutions by disapproving it, then ordinance expires earlier. Parliament आया, पार्लियामेंट ने दूसरे दिन ही बोला, भाई दूसरे दिन बोला कि लोकसभा से भी बोला कि ना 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 नहीं चलेगा, राज्यसभा से बोला ना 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 नहीं चलेगा, गया गया ऑर्डिनेंस गया। मैक्सिमम लाइफ कैसे हो गई फिर टोटल छह महीने तो पैसे मिले हुए हैं कि जब तक पार्लियामेंट नहीं आ रहा है, और छह महीने के बाद जब पार्लियामेंट आ गया और पार्लियामेंट ने अगर छह हफ्ते तक कुछ और नहीं किया इसके ऊपर, मतलब छह महीने और छह हफ्ते टोटल इसकी लाइफ होगी in case of non approval by the parliament. अगर अप्रूवल है तो फिर तो ठीक ही है, छह महीने gap between two sessions of the parliament जो होता ही है। संविधान में लिखा हुआ है कि दो सेशंस के बीच में छह महीने से ज्यादा का गैप ना हो जाए, ये संविधान ने मेंशन किया हुआ है पार्लियामेंट के सेशंस के लिए कि जब पार्लियामेंट बैठे तो monsoon session, budget session, winter session, ये सारे सेशंस के बीच में, किसी भी दो सेशन के बीच में छह महीने ज्यादा का गैप नहीं होना चाहिए। अब छह महीने का गैप अगर हो गया, मैक्स हो सकता है मैक्सिमम, तो छह महीने का गैप ये हो जाएगा, प्लस सेशन में आने के बाद छह हफ्ते और मिलेंगे अगर पार्लियामेंट इसको मना नहीं कर रहा है तो। मना कर दिया तो पहले ही मर जाएगा। Now his power of ordinance making is not a discretionary power and he can promulgate or withdraw an ordinance only on the advice of the Council of Ministers headed by the Prime Minister. इन्हीं के कहने पे ही करेंगे और कैसे ही कर पाएंगे ये कुछ तो नहीं करते हैं। An ordinance like any other legislation can be retrospective, example tax laws. मतलब ऑर्डिनेंस आज लगा है अगर लागू हुआ और ऑर्डिनेंस ने कहा कि नहीं हम 2017 से ये इसको अमल में लेके आए हुए हैं। लगा आज है, राष्ट्रपति ने साइन आज किया है, आज इसके बारे में चर्चा हुई है, पर उस लॉ में बोला गया है कि नहीं, ये लग रहा है रेट्रोस्पेक्टिव में, पीछे की तरफ से, ये आ रहा है वहां से 2017 से, जब से हमने सोचा है तभी से। It can't be use for amending constitution, ये नहीं हो सकता है। ये हो गया तो फिर तो ऑर्डिनेंस ही ऑर्डिनेंस है सब कुछ, फिर तो और कुछ है ही नहीं। अंबेडकर जी ने इसके ऊपर यही बोला हुआ था कि भाई जो मैकेनिज्म है of issuing an ordinance has been devised in order to enable the executive to deal with the situation that may suddenly and immediately arise when the parliament is not in session. कि भाई ये तभी जरूरत पड़नी चाहिए इसकी जब पार्लियामेंट सेशन में ना हो, अदरवाइज तो फिर क्या प्रॉब्लम है, कोई कुछ होना ही नहीं चाहिए, कोई दिक्कत। As per rules of Lok Sabha क्या है कि जब भी एक bill seeking to replace ordinance is introduced in house, एक बिल आया पार्लियामेंट में कि साहब देखो राष्ट्रपति ने जो अध्यादेश पारित किया हुआ था उसके ऊपर चर्चा करनी है और इसको रिप्लेस करना है इस ऑर्डिनेंस को, तो एक स्टेटमेंट देनी पड़ेगी साथ में कि ये अध्यादेश क्यों लाया गया था, explaining the circumstances necessitating it, why it was introduced, that it should also be placed before the house, ये भी देना पड़ेगा साथ में। अब 67 से 81 के बीच में देखो क्या क्या हुआ है, ये ये हमारे देश में ये सब खूब काम हुए हैं। तो बिहार सरकार ने क्या किया, बिहार सरकार ने गवर्नर ऑफ बिहार के नाम पे 250 से ज्यादा अध्यादेश पारित कर दिए थे अपने स्टेट में। अब कब से, जिनकी वैलिडिटी थी एक साल से चौदह साल तक, क्या कर रहे थे ये, तो एक ऑर्डिनेंस की वैल्यू है छः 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 महीने की। अब छह महीने बाद वो ऑर्डिनेंस अपने आप खत्म हो जाएगा अगर पार्लियामेंट ने उसको हाँ नहीं बोला तो, सॉरी लोकसभा ने, तो लोकसभा, बिहार की लोकसभा ने उसको हाँ नहीं बोला। फिर क्या किया, फिर गवर्नर साहब ने दोबारा अध्यादेश पारित कर दिया। तो ऐसे कर करके इतने पंद्रह पच्चीस सालों तक ये चलता ही रहा, चलता ही रहा, चलता ही रहा। फिर डीसी वाधवा केस हुआ था एक 1987 में, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि successive repromulgation of ordinance with the same text without any modification, without any attempt to get the bills passed by the assembly would amount to violation of the constitution. क्या आपने करा ही क्या फिर? आपने सरकार ने अपने मन की करी है बस, इनके राज्यपाल साहब के साथ मिलके आपने असेंबली की फ्लोर पे कभी उस बिल को पेश ही नहीं किया। वो बिल आया, वो जो ऑर्डिनेंस आया वो असेंबली ने नहीं माना। फिर आपने क्या किया, पीछे जाके वापस गवर्नर साहब से अध्यादेश पारित करवा लिया, उसको चलने दिया छह महीने। जब वो खत्म हो गया फिर दोबारा अध्यादेश पारित कर लिया छह महीने। ऐसे कर रहे थे आप काम। ये आपने संविधान का वायलेशन किया है and the ordinance so repromulgated is liable to be struck down. ये नहीं चलेंगे। इसका मतलब आपके इंटेंशन क्लियर नहीं थे, आपके इंटेंशन बड़े धुंधले थे, आपका थिंकिंग गलत थी। Exceptional power of law making through ordinances cannot be abused, cannot be abused, cannot be used as a substitute for the legislative power of the state legislature. ये इनका काम है लॉ बनाना। अब लॉ बनाने के समय आप लगे पड़े हो कि हम तो इनकी हम तो इनकी मानेंगे नहीं, हम तो वो करेंगे जो हमारी मन की चलेगी। ये नहीं हो सकता। Pardoning power of the president, जब President माफी देते हैं, कब कब देते हैं माफी?
Article 72 empowers the president to grant pardons to persons who have been tried, who have been tried and convicted of any offense in cases where offense, यहाँ पे सी आएगा, okay, where the punishment or sentence is for an offense, again C आएगा, offense against the union law. अगर कोई सेंटर के कानून के अगेंस्ट उनको पनिशमेंट मिली हो किसी कैदी को, किसी अपराधी को, या पनिशमेंट और sentence is by a court martial, जो मिलिट्री कोर्ट होती है जहाँ पे कोर्ट मार्शल किया जाता है, तो मिलिट्री में क्या होता है कि कोर्ट अंदर ही होती है, वही कोर्ट अपने आप अंदर फैसला देती है कि हाँ साहब इस फौजी ने अच्छा काम किया कि नहीं किया है। अब इसके बाद अगर किसी का sentence is a sentence of death, किसी को, किसी को मृत्यु दंड मिला हुआ हो, तो ऐसे केस में president has the power to grant pardons. President can, can forgive, president can grant you pardon. मतलब जब हम बोलते हैं ना पार्डन मी, सॉरी माफ कीजिएगा, क्या बोला आपने, तो पार्डन मतलब होता है माफी, तो माफी मांगना। अब ये राष्ट्रपति के पास पावर है, बहुत बड़ी पावर है ये। The objective of conferring this power on the president is two fold. क्यों है ये पावर इनके पास? तो पहली बात, to keep the door open for correcting any judicial errors in the operation of law, कि अगर कोई जुडिशरी से कोई गलती हो गई हो तो in the, in the operation of law कैसे उन्हें काम करना था, उनसे गलती हो गई, तो उसको दरवाजे को खुला रखती है ये, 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 ये चीज कि हाँ साहब हो सकता है कोई त्रुटि है, कोई, कोई गलती है जजमेंट में, माफ कर दिया, ठीक है। To afford relief from a sentence which the president regards as unduly harsh, अगर कोई ज्यादा ही किसी के साथ हार्श पनिशमेंट दे दी, किसी के साथ बहुत पंगा हो गया, तो उसके साथ उसको थोड़ी माफी मिल सकती है राष्ट्रपति के द्वारा, ये पॉसिबल है, पर राष्ट्रपति ही देगा और कोई नहीं दे सकता। एन एग्जीक्यूटिव पावर ये है, it is independent of judiciary है, ये जुडिशरी की पावर नहीं है। ये ऐसा नहीं है कि अब बैठ के पूरा का पूरा विचार कर रहे हैं, केस सुन रहे हैं, उसकी पूरी सुनवाई कर रहे हैं, नहीं, ये बस खाली एविडेंस देख सकते हैं कि यार एविडेंस ये कहता है, पनिशमेंट ये मिली है, पनिशमेंट बहुत ज्यादा है, इसको कम कर दो। Exercised on the advice of the cabinet, not bound to give reason. बस कैबिनेट ने कह दिया तो कह दिया, हमें चाहिए इस आदमी की माफी तो दे दो। Not subjected to judicial review except when the decision is arbitrary, irrational, malafide और डिस्क्रिमिनेटरी। ये तब तब आ सकता है कोर्ट कचहरी के दायरे में जब इनका राष्ट्रपति का दिया हुआ कोई भी फैसला जो माफी के लिए हो, या तो वो आर्बिट्रेरी हो कि उसमें कुछ एक लॉजिक ना हो, कि एकदम उल्टा सीधा फैसला है, इरैशनल है, बेतुकी, बे, बेतुका फैसला है, आपको पता है वो रेपिस्ट है, मर्डरर है, टेररिस्ट है, आपने क्यों उसे माफ किया भाई, तो तब आ सकता है वो। मैलाफाइड है अगर आपके कुछ इंटेंशन उसमें गलत है पहले से तो, या डिस्क्रिमिनेटरी है, सेम तरीके की पनिशमेंट सेम लोगों को मिली है कुछ लोगों को और आपने एक को माफ कर दिया दूसरे को नहीं करा, तब ये प्रॉब्लम आ सकती है कि कोर्ट आपको आपको सुनेगी आपके बात कि आपने क्यों किया। इन सारे वर्ड्स के मतलब देखो, पार्डन का मतलब होता है माफी देना, कंप्लीटली एब्जॉल्व्स कन्विक्शन, कन्विक्शन खत्म, अब आप कन्विक्ट नहीं रहे। अगर राष्ट्रपति जी ने आपको माफ कर दिया, that means you are acquitted, हो गया, आप एब्जॉल्व हो गए, आपका सारा, आपका सारे आपसे पाप धुल गए। नाउ कम्यूटेशन, कम्यूट माने सब्स्टिट्यूशन टू लाइटर पनिशमेंट, मतलब किसी को अगर 10 साल का कठोर कारावास मिला है तो उसको 10 साल का सिंपल कारावास दे दिया जाएगा, ये हो सकता है। Remission, reducing period without changing character of punishment, अगर 10 साल का कठोर कारावास है तो उसको बदल के कर दिया पांच साल का, 5 साल कठोर कारावास, ठीक है, ये कर सकते हैं। रिस्पाइट माने राहत देना, lesser sentence than original due to special facts such as pregnancy, disability etcetera, कि पता है कि ये आदमी अपंग है या दिव्यांग है, जो भी है, तो इसको रिगरस पनिशमेंट क्यों दे रहे हो भैया, इसको सेंटेंस कम कर दो, ये कहाँ से कैसे करेगा काम, ये जेल में म-, ये जेल में मर जाएगा। या कोई लेडी प्रेग्नेंट है पर वो अपराधी है तो उसकी सजा को कम कर दिया गया, या उसको उसकी, उसकी जेल की, उसकी जेल दूसरी जगह बना दी गई, ऐसा कुछ भी। रिप्रीव करना, स्टे लगाना on execution for a temporary period, ताकि वो जिसका एग्जीक्यूशन होगा डेथ सेंटेंस का, जिसका भी होगा, तो उसको समय मिल जाए राष्ट्रपति से बात करने का, राष्ट्रपति तक अपनी, अपनी अर्जी दायर करने का कि साहब मुझे माफी दे दो। तो ये हुआ, इस पे क्वेश्चन आ रखा है, अभी देखेंगे उसको लास्ट में। नाउ कम्स 161 में the governor of a state के पास जो पावर है, पार्डनिंग पावर, थोड़ी थोड़ी अलग है वो। Pardoning power of the governor differs from that of president in following two ways. क्या क्या वेज हैं कि राष्ट्रपति can pardon sentences inflicted by court martial while the governor can not. राष्ट्रपति जी की, क्योंकि मिलिट्री के कमांडर भी हैं, तो मिलिट्री जो कोर्ट्स होती हैं, जो कोर्ट मार्शल करती हैं, उन कोर्ट से भी जो सजाएं मिली हुई हैं उन सजाओं को भी राष्ट्रपति सुन सकते हैं। The president can pardon death sentences while governor can not. बात समझ में आ गई? ठीक है, ये नहीं कर सकते माफी, ये मृत्युदंड की माफी दे सकते हैं। नाउ केहर सिंह केस था 1988 में, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि President की पार्डनिंग पावर्स जो हैं वो ये ऐसी ऐसी होनी चाहिए। कैसी? Petitioner for mercy have no right for oral hearing by president. ऐसा नहीं है कि अगर अपराधी है और उसको सजा मिल चुकी है और सुप्रीम कोर्ट ने उसको सजा दे रखी है तब वो राष्ट्रपति के पास गया और राष्ट्रपति से कह रहा है सरकार मेरी बात सुनो मालिक प्लीज, नहीं, राष्ट्रपति को कोई, कोई मजबूरी नहीं है उसकी बात सुने, नहीं, नहीं सुन सकते वो। President can examine evidence afresh and take a view different from court. ये कर सकते हैं वो कि एविडेंस देखा, हाँ भाई क्या सबूत है, सबूत है एक्चुअल दिख रहा है, ये सही बात है, हाँ सही बात है, कर दो, दे दो punishment. Then pardoning powers to be exercised by president on advice of union cabinet. Cabinet ही देगी एडवाइस, तभी वो मान, तभी करेंगे राष्ट्रपति जी कुछ। There is no need for Supreme Court to lay down guidelines on pardoning powers of president. कि सुप्रीम कोर्ट का ये हक नहीं है कि वो राष्ट्रपति की पार्डनिंग पावर्स पे भी अपनी गाइडलाइन दे दे। सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही कहा ये बात अपने ही लिए कि हमारी ये, हमारा, हमारा ये रोल नहीं हो, होना भी नहीं चाहिए। Now exercise of pardoning powers by president is not subject to judicial review except वही केसेस जहां पर decision is arbitrary, irrational, malafide और अपना डिस्क्रिमिनेटरी।
ठीक है, इसके बाद constitutional position of the President क्या है। अब संवैधानिक जो पोस्ट है इनकी वो कैसे देखते हैं हम लोग, तो हम देखते हैं कि भाई देखो हमारे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ये एक नॉमिनल एग्जीक्यूटिव हैं जो सुनते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की, headed by the prime minister, जिसके पास है रियल एग्जीक्यूटिव। सही बात है, सबको पता है, अब तक तो तीन चार बार पता चल चुका है ये। नाउ 53 क्या कहता है कि जो एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ यूनियन होगी वो राष्ट्रपति में होगी, राष्ट्रपति में होगी executive power, and shall be exercised by him when advised, when advised either directly और through officers subordinate to him in accordance with this constitution. सही बात है, तभी करेंगे वो। Now there shall be a council of ministers with the prime minister at the head to aid and advise the President, who shall, shall माने करेंगे ही करेंगे, shall in the exercise of his functions act in accordance with such advice. यानी कि council of ministers, head of state, इन्होंने, भाई हेडेड बाय पीएम ने कुछ भी एडवाइस दे दी, माननी पड़ेगी राष्ट्रपति को, उनके पास ऑप्शन नहीं है। जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होगा <clears throat> that is collectively responsible to the Lok Sabha. Very very important provision for the parliamentary system to function, कि भाई पार्लियामेंट्री सिस्टम का फंक्शन तभी हो सकता है जब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स रिस्पॉन्सिबल हो टुवर्ड्स द लोकसभा, कि हाँ साहब इनकी मजबूरी है, लोकसभा की बात सुननी पड़ेगी इनको। नाउ अब जो अमेंडमेंट एक्ट आया था फोर्टी सेकंड में, President is bounded by the advice of the council of ministers headed by the prime minister बोल दिया गया। फोर्टी फोर्थ में बोला गया President may return a matter once for reconsideration of, of, of his ministers, but the reconsidered advice shall be binding. अगर दोबारा पीएम ने, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ने दोबारा बोला कि सर जो आपने जो हमें पलट के जो दिया था ना बिल वापस लौटा दिया था हमको, हमको जिस मैटर पे हमको आपसे बात करनी थी, तो आपने कहा था थोड़ा और सोच लो, हमने सोच लिया है और अब हमारा डिसीजन ये है, तब फिर तो क्या करना पड़ेगा, राष्ट्रपति को हाँ कहना पड़ेगा, राष्ट्रपति के पास ऑप्शन नहीं है। एक जगह पे कुछ कुछ ऐसे पॉइंट होते हैं जहां पे इनका सिचुएशनल डिस्क्रेशन दिखाई, दिखाई देता है, जब ये अपने विवेक से फैसला लेते हैं, अपने मन से फैसला ले सकते हैं। वो कहां कहां पर है कि without the advice of ministers जब ये ले सकते हैं। कब? जब इन्हें कोई पीएम का अपॉइंटमेंट करना होगा, when no party has a clear majority in the Lok Sabha, या फिर when the prime minister in office dies suddenly and there is no obvious successor. अब कोई और है नहीं उत्तराधिकारी और पीएम की मृत्यु हो गई, पीएम है नहीं, या जो पार्टी थी उसको, उसको डिफीट मिल गई है, भाई मेजोरिटी नहीं है, तब वो अपने मन से अपॉइंटमेंट कर सकते हैं किसी पीएम का, जो ये कहे कि क्या तुम, जो ये कहे कि सर मैं बना लूंगा, मेरे पास है मेजोरिटी, मैं दिखा दूंगा, तो उन्हें बोलेंगे ठीक है दिखाओ पहले मेजोरिटी। फिर dismissal of the council of ministers when it can not prove the confidence of the Lok Sabha. साफ बात है, तुम्हें लोकसभा का कॉन्फिडेंस नहीं रहा तो फिर तो अब तुम जाओ हमारे यहां से। Now dissolution of the Lok Sabha if the council of ministers has lost its majority.
जब लोकसभा कोई भंग करना पड़ेगा क्योंकि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं उनके पास मेजोरिटी नहीं रही और पीएम ने ये दे, ये ऐलान कर दिया है, राष्ट्रपति को बोल दिया है कि भंग कर दो इस सभा को, दोबारा इलेक्शन होंगे, दोबारा जीत जाऊंगा मैं, तब ये, तब ये अपना कर सकते हैं। ये वो आर्टिकल्स हैं जहां पे हमारे संविधान में मेंशन है कि इनके बारे में सारी बातें, राष्ट्रपति के बारे में, इनकी executive power of the union के बारे में, राष्ट्रपति के इलेक्शन के बारे में, manner of election of president के बारे में, टर्म ऑफ ऑफिस इनका कैसा होगा, कितना होगा, एलिजिबिलिटी फॉर री इलेक्शन, क्या ये चुन सकते हैं दोबारा, इनकी क्वालिफिकेशन क्या है इलेक्शन, इलेक्शन के लिए, इनके President का ऑफिस कैसा होना चाहिए, ये क्या शपथ लेते हैं। और इसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है प्रोसीजर फॉर इंपीचमेंट। अब शपथ ले ली, काम कर रहे हैं, काम से हटाना है। फिर time of holding election to fill vacancy of the President. Now vice President to act as President और टू डिस्चार्ज हिज फंक्शंस, ये भी होता है। Matters relating to the election of President कहां जाएंगे, power of President to grant pardons etcetera and to suspend, remit और commute sentences in certain cases. Now other provisions as to minister, अच्छा ठीक, ये भी council of ministers to aid and advise the President, ये जरूरी है। Other provisions as to the ministers like appointment, term, salaries etcetera, ये आप ही अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ये पार्ट फाइव का ही है टॉपिक है, क्योंकि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया होते हैं भाई देश की सरकार के वकील हैं वो। Conduct of business of the government of India कैसे होगा, किन के नाम पे होगा, duties of PM in respect to furnishing of information to the President, कि पीएम की जिम्मेदारी है जाके राष्ट्रपति को सारे सवाल जवाब के आंसर देना। Sessions of parliament, prorogation and dissolution राष्ट्रपति करवा देते हैं। Assent to bills pass by the parliament, union budget जब ये पेश करवाते हैं, power of President to promulgate ordinances, power of President to consult Supreme Court, ये भी इनका, ये भी इनका एक दायित्व है। यहां पे ये चैप्टर हुआ खत्म। अब चलते हैं पीवाईक्यूज पे। चलें, ये चैप्टर में हमने President के बारे में जानना शुरू कर दिया और हमने पढ़ लिया। अब हमें नेक्स्ट जानना है कि सर हमें क्वेश्चन बताओ यार कैसे कैसे आए। भैया क्वेश्चन बहुत अच्छे क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। संविधान के हिसाब से it is a duty of President of India to lay down, to cause to be laid before the parliament which of the following. क्या क्या? Recommendation of the Union Finance Commission, yes. Report of the Public Accounts Committee, no. The report of the CAG, yes, ये करवाते हैं ये। The report of the National Commission for Scheduled Caste, yes. तो answer is one, three and four, that is C. Next आ जाओ इसके ऊपर। The President shall make rules for the more convenient transaction of the business of the government of India and for the allocation among ministers of the said business. Correct, एकदम करेक्ट बात कि President ही रूल्स बनवाते हैं जो पीएम कहता है उनसे, ऑफ कोर्स, कि कैसे कैसे सरकार चलेगी और किस मिनिस्ट्री के पास क्या क्या पावर जाएगी, क्या क्या होगा। क्या executive actions of the government of India shall be expressed to be taken in the name of Prime Minister? No, no, absolutely not. Only one, यही करेक्ट है। पीएम के, पीएम के नाम पे कब होने लग गया कुछ काम? पीएम के नाम पे नहीं होता है, राष्ट्रपति के नाम पे होता है। करवाता पीएम है, करेगा पीएम, पर नाम लेगा राष्ट्रपति का। तो ये हुआ। अब the executive power of the Union of India is vested in the Prime Minister. है ऐसा लग रहा है क्या?
Nope, no pity, nope, बिल्कुल नहीं। PM is the ex officio chairman of the civil services board. No, absolutely not. आपके जीवन का हाईएस्ट गोल क्या है? क्या जो, जो पोस्ट है, सबसे बड़ी पोस्ट है, वो पोस्ट होती है एक्स ऑफिशियो हेड। कौन सी पोस्ट है वो? तो वो पोस्ट कर सकती है खाली। दैट मीन्स दोनों स्टेटमेंट गलत हैं। एंड उन्होंने पूछा है which of which is और आर करेक्ट, तो neither one nor two, answer is D. इसके बाद क्वेश्चन एक आया, the value of the vote of each MLA varies from state to state. Correct, सही बात है। हमने देखा सिक्किम का कुछ नहीं है और आंध्रा का इतना ज्यादा है। तो the value of the vote of MPs of Lok Sabha is more than the value of the vote of MPs of Rajya Sabha. गलत बात, नो। चाहे एमपी लोकसभा का हो राज्यसभा का हो, उन दोनों के वोट की वैल्यू बराबर होती है। तो स्टेटमेंट एक सही है, which of the following is correct, answer is A, ये आंसर हो गया। नाउ बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत टिपिकल क्वेश्चन है। अगर आपने फॉर्मूला नहीं पढ़ा था तो इस साल आपसे ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो सकता था, जो फॉर्मूला मैंने आपको बताया। अब क्या बोला गया है कि ये चार स्टेटमेंट हैं, इनमें से बता दो हाउ मेनी आर करेक्ट, ठीक है, हाउ मेनी क्वेश्चन है ये। Now members nominated to either house of the, of the parliament or legislative assemblies of the state are also eligible in the elect, electoral college. No. Higher the number of elective assembly assemb-, of the elective assembly seats, higher is the value of vote of each MLA. No. अगर, अगर सीटें ज्यादा होंगी तो डिनोमिनेटर ज्यादा हो जाएगा, दैट मीन्स उसकी वोट की वैल्यू कम हो जाएगी। जो हमारे यहाँ population upon number of, number of MLAs होता है ना, नंबर ऑफ एमएलएज, अगर ये रेशियो को कम करना है तो इसको कम करना पड़ेगा, सॉरी इसको, इसको बढ़ाना पड़ेगा। अगर, अगर डिनोमिनेटर बढ़ गया तो रेशियो कम हो जाएगा, तो वही हो रहा है। ये स्टेटमेंट है गलत। The value of vote of each MLA of MP is greater than that of Kerala. Tough question है। यहां पे टफ इसलिए है क्योंकि कईयों को पता नहीं होगा कि एमपी और केरला की 1971 की पॉपुलेशन क्या होगी, पर हमें यह तो पता है कि एमपी साइज में बड़ा है केरला से। अब अगर एमपी साइज में बड़ा है केरला से, दैट मींस एमपी की पॉपुलेशन किसी भी हाल में केरला से बड़ी होगी और केरला में जो है वहां के एमएलए कम होंगे। तो जाहिर बात है कि एमपी के वोट की जो वैल्यू होगी, एमएलए एक जो भी है, वो छोटी होगी केरला से। ये स्टेटमेंट गलत है। Now the value of vote of each MLA of the Puducherry is higher than that of Arunachal Pradesh because the ratio of total population to the total number of elective, elective seats in Puducherry is greater as compared to Arunachal Pradesh. Language tough है, पहले समझो क्या कहना चाह रहा है ये। ये कहना चाह रहा है कि हमें अरुणाचल प्रदेश की पॉपुलेशन पता है, 4 लाख कुछ है, 4 लाख कुछ है, आ, इसको मैं 0 0 0 0 लिख रहा हूँ, ठीक है, ऐसे याद हो जाएगा। हाँ, और केरला की भी, इसकी भी है 4 लाख कुछ है। तो हमें नहीं पता एग्जैक्ट क्या है, पर हमें यह पता है कि एपी में जो है वो 60 सीटें हैं, हम्म, हाँ, और पुडुचेरी में, ये पुडुचेरी की बात है, तो पुडुचेरी की बात है, इसमें यहाँ पे है 30 सीट्स। अब आपको पता है कि 60 का रे-, अगर 60 डिनोमिनेटर, भाई अगर यहाँ लिखोगे डिनोमिनेटर में यहाँ पे और यहाँ पे लिखोगे डिनोमिनेटर में 30, तो कौन सा रेशियो बड़ा निकलेगा? पुडुचेरी का बड़ा निकलेगा। ऑफ कोर्स यही स्टेटमेंट है, बस ये स्टेटमेंट हो गई सही। That means answer is only one, एक ही स्टेटमेंट सही है। और ये जो मेंस क्वेश्चन है, this question is simply asking कि जो President की जो पावर है डेथ सेंटेंस में कम्यूट करने की, वो पब्लिक स्क्रूटिनी के अंदर आ गई है, और क्योंकि उसमें लग रहा है कि जस्टिस नहीं मिल पा रही है। Should there be a time specified for the President to accept और रिजेक्ट सच पिटिशंस? एनालाइज करो इसको। ये क्वेश्चन था। अब ये क्वेश्चन 2014 का क्वेश्चन था, simple question, text book standard question, ऐसे सॉल्व होगा। नाउ यहां से हमारा चैप्टर का पार्ट 3 जो हमारी बुक में है, हमारी बुक में कई पार्ट्स में चैप्टर डिवाइडेड है, 92 चैप्टर्स, तो पार्ट 3 का पहला चैप्टर यहाँ पे होता है खत्म। अब इसके बाद हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए you stay safe, stay healthy, good luck, good bye, so take care.